नमस्कार दोस्तों चंद्रा इंस्टिट्यूट के आनलाइन क्लास में मैं विजे विक्रंद सिंग आप सभी प्यारे मित्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी भाई बहनों को गुड इवनिंग सुभ संध्या इश्वर करें आप स्वस्त रहें प्रसन रहें मुस्कुराते रहें चलिए मेरे दोस्त आज की इस व्याकरन की मैराथन क्लास को सुरू करते हैं और आप जैसा जानते हैं कि मैं फिर वही बात कहूंगा जो प्यार जो सने हैं आपका मुझे सिक्षन के वीडियो में मिला सिक्षन के माराथन में मिला आप भाई बहनों का वही प्यार वही सने आज मिले पर थोड़ा सा बढ़ा कर थोड़ा सा बढ़ा कर और दोस्त मेरे बस फिर मैं उस ग्यान की देवी वागिश्ष्वरी मा वि भाई बहनों के लिए सब कुछ हितकर हो जाए, सब कुछ जो है सफल हो जाए बस और मैं आप भाई बहनों से इतनी ही प्रार्थना करूँगा कि आप भी बिल्कुल एकडम निरलिपत भाव से जो है बिल्कुल माविडावादवनी का नाम ले करके और सुरू हो जाए और दोस्त मैं एक बात बता दूँ आपको केवल सीटेट ही नहीं आज की जो महराथन क्लास मैं देने जा रहा हूँ मेरे दोस्त उस महराथन क्लास को आप कहीं भी प्रयोग कर लीजिएगा और इतना सुरू करने से पहले बस केवल एक बात और करना चाहूंगा कि अगर किसी ने आज तक आपको लगे जब पढ़ते समय आपको महसूस हो कि यार आज तक हमने व्याकरण पढ़ा था लेकिन आज व्याकरण आँखों से दिख रहा है आज अगोस अगोस दिख रहे हैं आपके सामने जैसे मूर्थ रूप लेकर बैठे हैं आज हल प्राण महा प्राण ऐसे लगता है जैसे सामने खड़े हैं बटे हुए बिकुल अगर लगे कि व्याकरण को प्रटेक्श किया जा सकता है मूर्त रूप दिया जा सकता है यदि आपको ऐसा लगे तो एक बार अपने बड़े भाई के लिए लाइक और शेयर जरूर करिएगा जूम करके तो चलिए मेरे दोस्त जैसा कि मैं देख रहा हूँ आपकी यह संख्या इस बात का प्रटेक्श प्रमार है कि यह क्लास जोरदार होने वाली है धमाके दार होने वाली है और दोस्त मैं अपनी तरफ से पूरी ताकत लगा कर आया हूँ मैं अपनी तरफ से पूरा ज्यान लगा दूँगा इस क्लास के लिए ठीक है तो आईए मेरे दोस्त आज की इस कक्षा को प्रारंभ करते हैं आज की इस कक्षा को शुरू करते हैं और हम लोग देखते हैं हिंदी व्याकरण दोस्तों वास्तों में अगर लगे की व्याकरण आँखों से दिख रहा है तक जो है शेयर करिएगा आज जैसा कि आप लोगों ने देखा एक दम हमने एक हमबल रिक्वेश्ट किया कि यदि लगे की चंडरा इस्टिटूट दमदार हो रूप से मेहनत कर रहा है तो अपने भाईयों तक पहुंचा ये बात आएए मेरे दोस् यह एक ऐसा चैप्टर है जिस चैप्टर से हमेशा प्रश्ण बनते हैं कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि यहां से प्रश्ण ना बने आपके किसी भी परिक्षा में तो सब लोगों को जोड़िए जोड़िए एक बार सबको जोरदा धंचन जोड़िए सबको और आईए आज की का कि अगशा को प्रारम करते हैं देखें दोस्त हमशु करने जा रहें हैं वर्ण हम कौन साचैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वर्ण ठीक है चलिए अब आईए देखते हैं देखे मैंने यहां कुछ चित्र लिया इस चित्र के माध्यम से मैं आपको ऐसा आराम से पढ़ाऊंगा बेटे कि आपको लगेगा कि वान हमारे सामने मूर्त रूप लेकर खड़ा है देखो बेटा आप लोग देख पा रहे होंगे इस हमारी पृत्वी है बहुत दिन पहले की बात है हमारे इस सूरज के बगल से एक बहुत बड़ा सा गरह गुजरा जो सूरज से भी बड़ा था और उस गरह के गुजरने का परिडाम क्या हुआ बेटा उस गरह के गुजरने का परिडाम ये हुआ जैसे आप देखो आप दूसरे से बधे हुए हैं अगर ये एक दूसरे से बधे ना होते तो ये कहीं खो गए होते कहने का मतलब हर ग्रह एक दूसरे से ता एक पावर से एक जो है फोर्स से जुड़ा होता है तो दोस्त मेरे देखिए जब सुर्य के बगल से वह इससे भी बड़ा सा एक ग्रह किया बिल्कुल कहानी की तरफ जिमी शूर क्यों कि जब दोनों की ताकट टक्राईए तो जो बड़ा होगा जो ज़्यादा पावर फूल होगा वो फीचेदा तमजोर को अपनी ओर जब उसने सुर्य को अपनी ओर खीचना सुरू किया तो सुर्य उसके साथ तूट कर चला गय होता ना आज जोता ना हमारी प्रीटहुंपी लेकिंद कि उसकी स्पीड कि इतनी तेज कि जब कको कीशता तो आगे बढ़ गया कि उसने एक प्रभा़व डाला क्या B को यौह कि सूर्य के एक भाग को तोड़ लिया और सूर्य वैस किली हुए कूट अलगकर और जब सुरी से अलग कर लिया तो वो भाग यहां से अलग होकर बन गया हमारी प्रिथवी बात असपस प्रिथवी कैसे आई बात समझ में आ गई एक बड़े ग्रह ने सुरी के एक भाग को तोड लिया और तोड कर उसको बना दिया हमारी प्रिथवी ठीक है उसको तोड कर अब सुनना बेटे पृत्वी पर बारी सुई धीरे धीरे पानी हुआ हर्याली आई सब कुछ आई ये बात समझ में आ गई अब चलो आगे बढ़ते हैं बेटा अब आगे बढ़कर क्या और चोटी सी कहानी देखते हैं चोटी सी कहानी क्या है कि जब पृत्वी पर सब कुछ हो गया तो क्या हुगा प्रिठवी पर जन्म लिया किसने मानव ने किसने जन्म लिया बेटे मानव ने जन्म लिया ठीक है अब ये मत कहिएगा कि अगर ऐसा मानव था तो नहीं रहता तो ठीक था भाई हमें बनाना नहीं आता है हाँ मुश्कुराते रहें हसते रहें क्लास कत अगर आप कहें तो चार चार लाइन में एक एक चैप्टर मारदां गुरू जी लेकिन थोड़ा सा कॉंसेप्ट लीजिए बाद में ट्रिका तड़ता है और फिर देखिए कैसे एकदम मजा आ जाता है बस सेर करिएगा संचा जोरदार आग पचास के उपर जाना है यह आपके संबान की बात है मेरे लिए नहीं मैंने तो अपना पूरा संबान लगा दिया अपनी पूरी ताकत लगा के पढ़ाऊंगा पूरा ज्यान लगा के पढ़ाऊंगा और सारे ठीट लगा के पढ़ाऊंगा संबान आपका है बात आपकी है चलिए तो मैंने कहा इस धरती पर मा जब मानौ इस धर्ती पर आया तो वो डरा था, क्यों डरा था? क्योंकि भाया प्रिथवी पर बड़ी बड़ी जानवर थे, कई एक बार में खा सकते थे उसको, अब वो विचारा जाये कहां, तो डरा परा था, तो हुआ क्या? एक दिन, एक दिन उसने अपने जैसे एक और को देखा, देखा रही यार, एक तो बिल्कुल ही तम यार, एक तो हमारी ही तरह से है, एक दभू बहू हमारी तरह से है, जब उसने क्या किया? उसने कुछ आवाजे निकाली, कुछ आवाजे निकाली, साथ ही कुछ संकेत किया, कुछ आवाजे निकाली साथ ही कुछ संकेत किया और इसे बताने का प्रयास किया कि अगर हम दोनों मिल कर रहें तो हम सुरक्षित रह सकते हैं क्योंकि एक से भले दो अब देखे इसने भी इनकी बात को सुना ध्यान देना बेटे इसने क्या किया इनकी बात को सुना समझा सुना समझा और फिर इसने भी संकेतों और आवाजों के माद्यम से बताया क्या हम साथ रहेंगे समझे बेटा पहली बार पहली बार यहां मानोंने एक दूसरे से संबाद किया और जब मानो ने एक दूसरे से संबाद किया तो पहली बार यहां जन्म लिया किसने हमारी भाष्टा किसने जन्म लिया हमारी भाष्ट अब आप समझ रहे हूंगे कि गुरूजी काहले ये सूर्य चंड्रमा दिखा रहे थे गुरुजी आपको रताएंगे नहीं यहीं खेलते खेलते याद करा देंगे धर्ती बनी धर्ती पर मानावाया मानो डरा हुआ था जब उसने अपने जैसे एक और को देखा उससे कुछ संकेत किया कुछ हावाजय निकाली कहा अगर हम मिलकर रहें तो हम सुरक्षित रहेंगे दूसरे ने भी बात को सुना समझा और बोला ठीक है भईया आज से हम साथ साथ है अब हम साथ रहेंगे बात समझे बेटे सबसे पहले यहीं बनी हमारी भासा क्यों? क्योंकि आप तक क्या पढ़ा है आपने भासा की परिभासा अपने भाओं योंग विचारों को दूसरे तक पहुचाना तथा दूसरे के भाओं योंग विचारों को सुनना और समझना इसी को कहते हैं भाशा बात समझ में आई बात समझ में आई भासा ने जन्म लिया लिकिन ये भासा कैसी थी मेरे बच्चे, ये भासा थी मौकिक, ये भासा थी ओरल, जिसमें कोई लिखित तक्ष नहीं था, धीरे धीरे दो हुए, दो से चार हुए, दस हुए, बीस हुए, धीरे धीरे संख्या बढ़ती गई, समाज बढ़ता गया, संस्कृत बढ़ती गई, दीरे-दीरे कभीले बने, कभीले का मतलब जैसके लोग एक जैसा कपड़ा पने, एक जैसा खाना खाए, एक जैसे घरों में एक साथ रहते हैं, कभीले बने, कभीलों से धीरे-धीरे बिक्सित होकर गाओं बने, गाओं से बिक्सित होकर हडपा मोहन जोड़ो, लोथल काली ब से डरे हम वाई से डरे हम जल से डरे हमने उनकी उपासना की प्रार्तना की हमने शुरीदेव से प्रार्तना की बड़ी भहन कठन पड़ रही हमने शुरीदेव से प्रार्तना की ये शुरीदेव प्रकट हो दूप करो तो कहने का मतलब धीरे धीरे हमारी भासा विक्षित होती गई और विक्सित होते होते एक पिल्ही से दूसरी पिल्ही को जाने लगी ध्यान दीजिएगा बेटे हमारी भाषा चली कहां एक पिल्ही से दूसरी पिल्ही की और लेकिन किस रूट में चली बेटा मौखिक लेकिन ए बाबू मेरे एक बात बता दूँ अभी मैंने एक छोट यो खतम होने के बाद यही कहानी, अपने जो है छोटे भाई को सुनाना, अपने पार्टनर को सुनाना, आप देखोगे मेरा कुछ छूट जाएगा, आपका अपना कुछ इसमें एड हो जाएगा, यह है मौखिक भासा की समस्या, जब भासा मौखिक होती है, तो हमेशा हमारे पास बोलने के लिए तो थे, हम कमल बोल रहे थे, हम कमल एक फूल है बोल रहे थे, सूरत पूरब में उगता है बोल रहे थे, पर समस्या यह थी, उसको लिखने के लिए हमारे पास कोई साधन नहीं था, हम उसको लिख नहीं सकते थे, क्यों बोल सकते थे, तो अब ल माक लगा के बताओ, अगर लिखना हो तो क्या करना पड़ेगा, तो लिखने के लिए सबसे पहले हमको कुछ चिन्न बनाने पड़ेंगे, अब भया का माल, आप बोल तो रहे हैं, पर अब को कैसे बनेगा, मो कैसे बनेगा, लो कैसे बनेगा, जब इसके चिन्न बनाओगे बे लिखने की जरूरत पड़ी पढ़े आप इसने का स्क्रीन सॉट लो जल्दी करवा हुआ हुआ है कि देट्स गुड चलो अब यहां तक समझ गए अब ध्यान देना बेटा जब हमको लिखने की स्क्रीन सॉट लेते रहना नहीं बाद में कहेंगे आपकी गुरुजी कैसा चलिए जब लिखने की जरूरत पड़ी तो लिखने के लिए मानों ने क्या किया सबसे पहले अब यहीं से अगर लगे कि हाँ गुरुजी जमदार करा रहे हैं तो सेयर कर देना जब लिखने की जरूरत पड़ी, तो लिखने के लिए, अब ध्रान दीजिए, अब हमें लिखना है, लिखने के लिए, अब मानों ने क्या किया, सबसे पहले कुछ चिन्ह बनाए, सुद्ध सब्ध चिन होता है, याद रखना, कुछ चिन्ह बनाए, जैसे अ, आ, क, म, ल, र, ठीक है, ऐसे कुछ चिन्ह बनाए, इन चिन्हों को क्या कहा गया बेटे, इन चिन्हों को वर्न तहा गया, याद आया समझ में आया कि भासा मोखित तो थी, पर लिख नहीं सकते थे, क्यों लिखे कैसे लिखेंगे, कमल बोलते तो थे, पर कामाला कि कोई आकरिती ही दिमाग मे नहीं थी, कि कैसे लिखें, तो पहले उसको आकरिती दिया, पहले वर्न जो जिसे हम बोलते थे, उन उसको ध्वन को जो है आकरिती दिया, और उसी को वर्न कहा गया, बात असपष्ट, वर्न कहा गया, तो भाईया, आप वर्न की पहली परिभासा, देखो वेटे, जो याद हो गई कि लिखने के लिए जो चिन्न बनाए गए उन्हें वर्ण कहा गया आपके आपके सामने दिखराए कि नहीं दिखराए इसमें क्या रटना है यार दोस्त अभी तो यह अंग्राई है यार आगे देखो लेकि यार इतने से हमारा लिखने का काम तो हुगा नहीं क्योंकि हमें तो लिखना था पूरी बात को लिखना था अब यह कामाल करके हम कैसे लिखते भाई या फिर हमने एक काम किया क्या किया चिन्धों को मिलाया जैसे कमल जैसे आमल इस तरह से चिन्धों को मिलाया और जब चिन्धों को मिलाया तो इससे बना बेटा सब्द कहने का मतलब सबसे पहले वरण बना फिर वरणों के योग से सब्द मना इसका मतलब उससे बड़ी ही काई है भई एक बार बताएए ईट छोटी काई पर उड़ों को जोड़ कर घर बनता है तो घर बड़ी ही काई है की नहीin तो वरण इत है और सब्द आगे बढ़ता जा रहा है तो वरण से बड़ी काई बनी सब लेकिन यार बिटा केवल कमल आम कहने से हमारी बात तो निकल नहीं सकती भई हमें कहना है कि आम एक मीठा फल है अब हम केवल आम कह दें तो कैसे इसका बोध करा पाएंगे कि इन सब्दों को फिर मिलाया क्या किया मेरे बेटे सब्दों को सब्दों को मिलाया और मैं देखूंगा पलस होगी तब मैं देखूंगा इनको मिलाया क्योंकि तब तक आप एक ट्ट् wheatler ले लो कि हाँ गुरु जी वास्टों में share करने लायक हा या नही जैसे कामाल सुन्दर पुस्प है इस तरह से इसे क्या कहा गया मेरे बच्चे इसे कहा गया वाक्य अब सब्दों को जोड़ कर बना तो सब्द से बड़ी काई वाक्य हो गई ओके चलो आगे चलो लेकिन यार इतने से भी मेरा काम नहीं चल रहा है क्यों मुझे कहना है कमल बहुत सुन्दर पुस्प है मेरे तालाब में एक कमल खिला है मैंने उसको आज देखा है कल आप मेरे साथ चल कर उसे देखो मुझे आपसे इतनी सारी बाते कहनी हैं और मैं केव मेरे बच्चे वाक्यों को मिलाया और वाक्यों को मिलाया तो बनी हमारी भाशा, भाशा, क्या मतलब कि कई सब्द एक खई एक साथ, जैसे कमल मुझे जितना तहना है, तो सब अभियुक्त होसकता है कमल एक सुन्दर पुष्प है आपने कहा हां भाई हमने भी देखा यार बहुँ सुन्दर लगता है और वो भी सुबह सुबह हलका सा कुहरा हो हलका सा कुहरा माशमान से कुहरे की थोड़ी थोड़ी भूदों सी वर्बूंग सी बरस रहे हो और किसी तालाब में खिला हुआ स सुन्दर कमल जिसके उपर वो बूढे मोती की तरह जहलक रही हूँ, ऐसे कमल को देखना है, ऐसे लगता है स्वरक के दर्शन धर्ति परोगा, अब इतने भाव मेरे अंदर हैं यार, इसको हम केवल एक वाक्ते में कैसे ब्रत करते, लेकिन आप तो हमारे पास वाक्तियों का स मतलब भासा के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, सभी भावों को भासा के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, सभी भावों को लिख सकते, अब हमारा काम सेट हो गया, अब सुनो बिटे, अब देखो, हम सबसे पहले वन से चले थे, सब्द पर आये थे, वाक्य पर आये थे, भाशा पर सबसे चोटी इकाई वर्ण से बड़ा सबसे बड़ा वाक्य वाक्य से बड़ा भासा इसका मतलब भासा क्या हो गई सबसे बड़ी इकाई भासा क्या हो गई मेरे बच्चे सबसे बड़ी इकाई और वर्ण क्या है सबसे चोटी इकाई भासा सबसे बड़ी इकाई और वर्ण स सबसे छोटी इकाई अब आप यहां आईए वर्ण की परिभाशा पर और क्या कह सकते हैं आप कह सकते हैं वर्ण भाशा की सबसे छोटी इकाई है वर्ण भाशा की सबसे छोटी इकाई है यह है वर्ण की परिभाशा अगर मेरे बच्चे मैं डाइडेक्ट यह परिभाशा लि याद ने होता, अब रटने की ज़रूरत ना याद, एक डम सामने दिख रहा है, क्या दिख रहा है, कि मानव धर्ती पर आया, सबसे पहले उसने बात किया, भासा बनी, भासा मोखिक बनी, जब मोखिक भासा बहुत दिनों तक चलती रही, पूरी बिक्सित हो गई, भासा पर नहीं चल रहा था, तो हमने क्या किया, चिन्हों को मिलाकर सब्द बनाए, सब्दों से भी काम नहीं चला, तो सब्दों को मिलाकर वाक्य बनाए, पर केवल एक वाक्य से हम पूरा भाव नहीं ब्यक्त कर सकते, कई वाक्य की ज़रूरत तीसले सब को मिलाकर भासा बनाया, त अब आप अपने आप याद हो गया वरण भासा की सबसे छोटी काई है इसमें रटने जैसा कुछ है ही नहीं रटने जैसा अरे यार क्या बात है जोरदार जोरदार मेरे बच्चों जुमा दो यार जुमा दो अभी तो यह सुरू कर रहा है याद हो गया याद हो गया वरण भ और बता दे आज जिसने यहां ब्याकरण पढ़ा जिन्दगी में ब्याकरण रटना नहीं पड़ेगा महसूस होगा देखो भी तो शुरू हुगा है यार अभी तो अंगराई है यह चल मेरे बच्चे हो गया मेरे बाबू हो गया मेरे दोस्तों मेरे भाईयों चलो बरना पर पहुच गये हम ले गया स्क्रिंशॉट क्योंकि मैदान साफ होने वाला है यह हो गया भारत माता की जय ठीक है चलिए अब इसके बाद देखे वरन आ गया था अब सुनना बेटे अब हम जो है एक मिनट चलिए वरन आप समझ गये वरन समझ गये वरन की परिभासा समझ गये वरन क्या है वरन भासा की सबसे छोटी काई है अब इहां मैं करके दिखाता हूँ देखो हमने थोड़ा समय बड़ा कर दो जगह मिलेगी हाँ मजा आएगा चलो बेटे हमने कहा क्या एक मिनट हाँ धन्यवाद परिभाशा पढ़ा क्या पढ़ा वरन भाशा की आज मैं सबस के चो टी तमाव आयसी बाते मने यहां करूंगा। की आपको लगेगा कि यार पढ़ा तो था आज तक लेकिन अइसा नहीं पढ़ा था या कहते हैं कहीं कधन अंब का वर्णक में है और भाषा की सबसे चोटी बत असपश्ठ अब चलोई ध्यानदेना अम हम भाषा भासा माने कई सब्दों का समो कई वाक्षों का समो तो हम भासा नहीं या हम ले लेते हैं देखो अब हम चलते हैं देखे भासा क्यों बेस बनाओ मेरी बच्चे जब मजा आएगा कमल सुन्दर पुष्प है यह तालाब में खिलता है यह भासा हो गई क्योंकि एक से अधिक वाक्य है अब इससे छोटा हमने किया वाक्य बनाया, क्या वाक्य बनाया बच्चे, वाक्य बनाया कमल सुन्दर, कमल सुन्दर पुष्प है, वाक्य बना लिया, अब फिर क्या किया, इससे भी छोटा किया, अब सब्द बनाया, सब्द कैसे बनाया, कमल, देखो बिल्कुल उल्टा चल चल रहे हैं पुण्टे चल रहे हैं वरण तक आएंगे और बताएंगे किसे वरण कहते हैं कामाल फिर इससे छोटा किया अब आएंगे वरण पर कैसी यह वरण पर इसको हमने तीन भागों में बाट दिया क्या यह वरण है कि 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 उस्तर दीजिए यस और नो यसार में उतर दीजिए जल्दी करिए बेटे क्या यह वरण है बिल्कुल ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे क्यों यह बेश समझ लो उसके बाद एकदम चित्रों के माध्यम से धड़ा-धड़ बाचते चले जाएंगे बिल्कुल आप देखो क्यों यह पहला कांसेट समझ लो बेटा क्योंकि जब वरण समझ में आएगा तभी आगे मज़ा आएगा पढ़ने में तो मैं कहूं तो आपने कहा वरण भासा की सबसे छोटी काई है लेकिन यह सबसे छोटी नहीं है अभी इससे भी छोटा हो सकता है क्यों कि आप जानते हैं प्रतेग बेंजन में एक क्या होता है प्रतेग बेंजन में एक स्वर मिला होता है इसका मतलब यह सबसे छोटा नहीं है अभी इससे भी छोटा एक होगा और वो क्या होगा अभी इससे छोटा इसका खंड सम्भ़व नहीं है इसका मतलब यह वर्ण है अब इससे छोटा नहीं है इसका मतलब यह वर्ण है तो अब आपके सामने एक प्रश्ण हो एक प्रश्ण हो कि अगर आप इसे वर्ण मान रहे हैं तो आप जब वर्ण माला में वर्ण पढ़ते हैं तो आप कहते हैं तो इसको क्यों वर्ण मानते हैं और यहां इसको वाण मान रहें, आखिर में दोनों में अंतर क्या है? यह है असली प्रष्न, यह असली ज्ञान का मुल्यावकरा, कि कहीं आप इसे वाण मानते हैं, जब आप वाण माला पढ़ते हैं, कक कख गघांग हे जाई रहें, यहीं को तो वाण मानते हैं, और जब आप यहां कह रहें कि यह वर्ण है तो फिर इसको वर्ण माला में क्यों नहीं मानते तो मेरे बच्चे ध्यान रखना ध्यान रखना लाश्क बात इसके बाद आनंद से ठीक है ठीक है चलिए क्या है ये अब ध्यान देना बेटे कि अगर आपसे ब्याकरण की दृष् अगर आप से पूछता है, लेकिन ये मैं बता दूँ क्यों बन माना जाता है, क्योंकि इसको अगर आप ऐसे बन मान लेंगे नहीं, तो जितना हम आपको तीन घंटे में पढ़ाएंगे, उतना तेरे घंटे में पढ़ाएंगे, और कभी खतम नहीं होगा, सलिवस. राम भर जाता है, ऐसे पढ़ाएंगे आपको समझ में आएगा, तो इसलिए पढ़ने पढ़ाने की दृष्टी से ये वर्ण है, व्याकरन की दृष्टी से ये वर्ण है, लेकि अगर परिक्षा में पूछेगा तो आपको इसी को उत्तर देना है, वर्ण का कॉंसेट क्लियर वर्ण क्लियर चलो, स्क्रीन सॉट लोगटा पर, जल्डी, नेक्स चलते हैं, अब चलते हैं, वर्ण के बाद वर्ण माला पर, वर्ण के बाद किस पर चलते हैं बेटे, वर्ण माला पर, ध्यान देना, वर्णों के क्रमबध्ध, वर्णों के क्रमबध्ध एवं वर्णों के क्रमबध एवं व्यवस्थित सम्मूह को वर्ण माला कहते हैं। जिसके आगे पीछे आता है वहीं आना चाहिए इसको क्रमबध करते हैं। पढ़ते हैं सबसे पहले स्वर, स्वर के बाद फिर नंबर दो पर व्यंजन, व्यंजन में भी सबसे पहले स्पर्स व्यंजन, फिर उश्म, फिर अंतस्त इस तरह से। तो जो जिस क्रम में आप देखो बेटे, वर्ण माला बस इतने पर खतम। क्या? कि जो वर्ण जिसके आगे या पीछे आता है वहीं आए और जो जिस क्रम में आता है उसी क्रम में आए इसको वर्ण माला कहते हैं। बात समझ माई वर्णों का क्रमबध और व्यवस्थित सम्मूँ क्या काला था? वहन माला क्रमबध किछे काते हैं, व्यवस्थित किछे काते हैं बता दिया आपको। इस्क्रीन सॉट लोग फटा पटा। चलिए, नेक्स्ट, नेक्स्ट, हाँ, हाँ, सही है, हाँ, देखे, एक बात ध्यान रखना बेटे, मैं बिल्कुल सीटेट की द्रिष्टी से कमन कर ले रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है, जब आप वर्ण माला जानेंगे, तभी स्वर बेंद्यान पर आएंगे, देखो कखा गगा जानेंगे, तभी तो लिखना सीखेंगे मेरे बच्चे, तो मैं तो आपको अभी कखा आपको बताऊंगा, सीटेट में पूछता है, यह जो है एक वर्ण उठा लेगा गध्यांस में से, अगोस है, सगोस है, अलप्राण है, महाप्राण है, तो अब धड़ा-धड़ा आगे चलिए, यह स्वर है, यह ब्यंद्यान है, कौन सा स्वर है, फटा-फटा आगे वर्ण माला देख लिया, अब चलो, जब आपने वर्ण माला देख लिया, अब आगे बढ़ते हैं बच्चे, देखे, यहां मैंने आपके लिए दो चित्र लिये हैं, जड़ा इन चित्रों को ध्यान से देखना बिटे, और अब मैं यहां से शुरू करता हूँ, आगे की ल आगे क्या है, वर्ण माला के भाग, वर्ण माला के भाग, देखो वर्ण माला के दो भाग होते हैं, क्या होते हैं, नंबर एक स्वर और नमबर दो व्यंजन बस बेस के वल एक बार बना ले बेटा फिर देखो कितना मज़ा आ रहा है पढ़ने में स्वर और बेंजन अब ध्यान देना मैंने जोपड़ी क्यों ली है एक गाउ में दो घर एक स्वर एक बेंजन ठीक ये जो स्वर है इसके बच्चे घर पर ही रहते ह हैं और बेंजन के बच्चे इलहाबाद रहते हैं ठीक है तो अब आपको क्या करना है बिटे अब चलिए हां हां अच्छा अच्छा हां हां ठीक है बिटे चलिए मैं आपको कोश्चन भी बताता रहूंगा हां हां बिल्कुल बिल्कुल क्या बात है बिल्कुल क्या बात है मैं आपको question भी बताता रहूंगा कि किस year में किस तरह से प्रस्ण पूछा गया है बसारते एक base बना लो बेटे बस फिर मैं बताता रहूंगा धड़ा-धड़ किस year में कौम सा प्रस्ण आया है कैसे प्रस्ण आये हैं एकदम धड़ले से यार मजा आएगा विल्कुल चड़ा लेकिन इसके बच्चे तो रहते ही नहीं तो ये ज्या करते हैं यह स्वर से सहायता लेते हैं बस यहीं तो है दोनों छपपर दिमाग में रपो खतम स्वर गंगल क्या? जो यह छपपर माने उच्चारण यह अपना छपपर खुद से बनाते है मतलब जो स्वयम से उच्चरित होते हैं वो स्वर है और जो स्वर के सहारे इनका चप्तर कौम बनाता है स्वर, जो स्वर के सहारे उच्चरित होते हैं वो गंजन है, बात समझ में आ गई स्वर और गंजन जो खुद से उच्चरित होते हैं वो स्वर है, और जो स्वर के सहारे बोले जाते हैं, वो गंजन है आप सुनना बेटे, सीक्ट में आया है question, उठाकर पूछे paper देखना, क्या पूछा गया है? पूछा गया है जैसे एक paira graph दिया था, जिसमें वर्ण की बात की गई थी, पूरे paira graph में, और आपसे पूछा गया था, उसमें दिया गया था की स्वर हैं? अब सीधे सीधे आपके पास यही आपसंथा जो स्वयम से उच्छरित होते हैं वो स्वर आपको सीधा सीधा मैं भी पाराग्राफ लेकर आप तो दिखाऊंगा कि कैसे धरादग क्रिया विशेशन आता है कैसे विशेशन आता है फटा फट बेटा बस एक सेकंड का और समय चल जाउर गया हैं दोप यह देख रहे हैं यह बहुत मेहनत किया हमने बस आप थोड़ा सा सपोर्ट करो जल्दी से यह दोनो हमारे फटेफ़ड़े हैं जब हमें बोलना होता है तो इस फेफ़ड़ों पर दबाव करता है यहां से हवा निकलती है यहां आती है यहां स्वर तंत्रियों को जंकृत करती है और फिर मुह में आती है मुह से बाहर निकलती है ध्यान दीजे तो जिसके उचारण में हवा मुह में रुक कर बाहर निकलती है उन्हें बेंजन काते हैं और जिसमें सीधी निकलती है उसे स्वर काते हैं दूसरी स्वार के भेद स्वार के यह बार बार आपसे पुछा जाता है निम्न में कौन मून स्वार है निम्न में कौन दिर्ग स्वार है निम्न में कौन हराश्य स्वार है या निम्न में मात्रा की द्रिश्टे स्वार कितने होते हैं पुलुक स्वार किसे कहते हैं आप देखें सीटे इडिकी में नहीं बूलेगा स्वार निखा एक दो तीन मतलब स्वार के तीन भेड और तीनों के तीन तीन भेड क्लीर Κंजी चलो गड़े आप देखो स्वार के हम जो्हें कर аलपिया निर्मार के आधार पर उत्फया निर्मार का मतलब है स्वर कैसे बनते हैं स्वर बनते कैसे हैं तो ध्यान रखना बेटे कि पहला स्वर है मूल स्वर उत्पत्या निर्मार के आधार पर कहने का मतलब जो स्वर सबसे पहले बने जैसे देखो बेटे मैं आपको बताओं ये आप एक पौधा देख रहे होंगे यहाँ बीज लगे हैं, जब ये बीज धर्ती में जाएंगे, तो सबसे पहले इनकी जड निकलेगी, और फिर एक पौधा निकलेगा, तो इसलिए इनको मूल स्वर काते हैं, मूल माने जड, जो जड की तरह से है, जैसे जड सबसे पहले बनी बेटे, उसी तरह से जो स्वर सबसे पहले बने, देखो बीटा, थोड़ा सा जो स्वर सबसे पहले बने, बेश बन जाए बस, फिर आप देखना कितना मजा आएगा, सबसे पहले बने वो मूल स्वर हैं, जैसे औ, ई, उ, र, ये चार हमारे मूल स्वर हैं, क्लिर, चल, मैं भी आप ही की तरह से जो है काम कर रहा हूं बेटा, ताकि आपको ज़्यादा समय न लगे और मेंग पर आ जाएगा, दीर्ग स्वर, ध्यान रखना बेटे, कि मूल स्वर को दो बार जोडने पर, जो स्वर बनता है वो दीर्ग बनता है, दीर्ग स्वर बनते हैं, ठीक है, जैसे मैं बता दूँ आपको, ध्यान देना बेटे, अ धन अ को जोड़ेंगे तो आ बनेगा छोटी ए छोटी ए को जोड़ेंगे तो बड़ी बनेगी छोटा उ छोटा उ को जोड़ेंगे तो बड़ा उ और छोटा री छोटा री को जोड़ेंगे मेरे बच्चे तो बड़ा री बनेगा, इसका मतलब ये चारो हमारे क्या है, दीर घश्वर है, क्लियर, चलो, इस्क्रीन साट लो, जल्दी जल्दी, जल्दी करो मेरे बच्चे, अच्छा, कलर चेंज करें, अच्छा, अच्छा, ओके, ओके बेटा, ओके, ये यलो वाला तो ठीक दिख रहा होगा यार, यलो तो सही दिख रहा होगा, है, हाँ, ना बेटे, यूपी टेट नहीं, ये सीटेट ही है, मेरे बच्चे, ये सीटेट ही है, लेकिन भाई, कुछ तो बेश पढ़ना पड़ेगा, चलो, संयूक्त स्वर, तीसरा बेट, संयूक्त स्वर का मतलब है, बस यही ए तौर पढ़ लो आप, फिर देखो मैं कैसे फटा-फट सीते, तब आपको लगेगा किहां ये सीते, चलो, संयुक्त स्वर, ध्यान देना बेटे, संयुक्त स्वर का मतलब है, दो अलग-अलग स्वर मिलते हैं, तो संयुक्त स्वर बनता है, जैसे मैं बताऊं, जो है, आप दे जाबर और, तो ये चारों हमारे क्या होगे, संयुक्त स्वर होगे, तो उत्पर्ति की ग्रिष्टी से स्वर्तीन प्रकार के हैं, मूल्ग स्वर, दीर्ग स्वर, और संयुक्त स्वर, मूल्ग स्वर माने अई, उरी, दीर्ग स्वर माने आ, बड़ी, बड़ाव, बड़ारी और सैयुक स्वढ़ माने क्या ये अए हो बात स्वश्ट चलो बेटे फटा फट बिलकुल समय नहीं आप दिखें मात्रा मात्रा का मतलब अगर ये भोल रहे है कलाम साहब तो मात्रा का मतलब है उच्चारन का समय मात्रा का मतलब क्या है उच्चारण का समय मतलब किसी को बोलने में जुआनों को जितना समय लगता है उसी को मात्रा करते हैं और मात्रा की दिश्चे स्वर्थ तीन तरह के हैं कौन-कौन से नमबर एक रश्व जिनमें एक मात्रा लगती है बेटे नमबर दो दीरगर जिन में दो मातरा लगती है और नमबर तीन प्लुत जिन में तीन मातरा लगती है लेकिन एक खास बात और चले एक बार blue try करते हैं अगर आपको अश्परस्च दिखे तो comment करेंगे बेटा ठीता है comment करेंगे अगर blue अच्छा लगे तो, चलो बेटा, मतलब दिखे हैं, अच्छा लगना in the sense, देखो बेटे, पुलुत को थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं, क्यों, क्योंकि पुलुत सीतेल का बहुत बेट कोश्चन है, याद रखना बेटे, पुलुत का मतलब है, जिस स्वर के पीछे ती तीन लगा हो, जैसे अगर आ के पीछे तीन लगा है, तो ये पुलुत है, तो जिसके पीछे तीन लगा हो, वो पुलुत है, जैसे आप पढ़ते हैं, ओम, आप देखें, ऐसे लिखा रहता है, ओ के पीछे तीन, इसका मतलब ये पुलुत है, इसके उचारण में दिर्ग से ज्यादा समय लगेगा ओम ओम क्लियर तो प्लूत स्वरों की संख्या देखिएगा पेपर उठाकर मैंने का ना मैं कोशन रट के आया उपूरा इदम याद करके प्लूत स्वरों की संख्या कितनी है प्लूत स्वरों की संख्या आठ है प्लूत स्वरों की संख्या कितनी है बेटे आठ कौं कौं से आ बढ़ी इ बड़ाव बढ़ारी ए आये ओ ओ आ यही आठ प्लूत स्वर हो सकते हैं बस इनके पीछे तीन अब आप तोगे ये दिर्ग भी है तो बस इनके पीछे तीन लगा दीजिए ये सब प्लूत हो गए बेटे सब प्लूत हो गए पहने का मतलब ध्यान रखना बेटे कि जिस भी दिर्विस्वर के पीछे तीन लगा होता है वो पुलूत हो जाता है क्लियर कितने पुलूत है आठ याद हो गया चल इस्क्रीन सॉट लो खटा पट चलिए आगे चलते हैं अब आ गया तीसरा भेद स्वर का बेटे जिहवा की उचारन स्थित के आधार पर स्वर के भेद लास्ट भेद है बस अब इसके बाद हम मेन पर आ जाएगे जिहवा की उचारन स्थिति देखो बेटे मैं आपको बता दू सबसे बड़ी चीजे है आपने यहां हमारी देख लिया यह हमारी जिहवा है ठीक और यह देखो बेटे यह है हमारी जीव हमारी जीव के तीन भाग होते हैं अब मैं पीछे लेता हूँ क्यों? क्योंकि यहां आपको दिखने में दिक्कत होगी ठीक है? यह यहां से चल बें यह हमारी जिवा है और हमारी जिवा के तीन भाग है अग्रभाग मध्यभाग और पश्च भाग अब जो और इसी तरह से तीन स्वर भी है अग्रभाग से अग्रस्वर मध्यभाग से बध्यस्वर और पश्च भाग से पश्चस्वर ठीक है बिटा चलो बस लास्ट कॉइंट है अब ध्यान देना बिटे अग्रस्वर का मतलब एक ट्रिक ले लो आओ उल्लू आपसे बार- पुछा जाता है आओ उलू पीछे पीछे आ को छोड़ो बीचे बीचे ये टिकले लो अब ध्यान दो अ को बीचे में चोड़ना भीचे माने मत्यक्रक कहने का मतलब और क्या है मत्यस्वर है yog कहां कहां पीछे तो आ मांने क्यवल आ उ व माने ऊ उ-अ दोकि कि A माने A, A, A दोनों नहीं होगा बेटे, A मद्धे में जा चुका है, O और दोनों, O माने छोटा O, बढ़ा O, अब देखो ये क्या है, पश्च स्वर, मतलब A, छोटा O, बढ़ा O, O, चलो बेटे, ये पश्च हो गए, अब तुरंट आते हैं, इसके अलावा जो बचे वो अ बार बार पुछा जाता है, कौन अग्र है, कौन मद्ध है, कौन पश्च है, क्लियर, चलो, चलो, आगे चलते हैं, ध्यान देना बेटे, अनुश्वार और विसर्ग, अनुश्वार, अंग और अह, इन दोनों को अयोगवाह कहते हैं, याद रह जाएगा, अयोगवाह बिल्कुल समय जादा नहीं, अब आते हैं बेंजन पर, बेंजन की परिभासा आपने पंडिया, जो स्वर के सहारे बोले जाते हैं, वो बेंजन है, बेंजनों की संख्या बार बार पुछी गई है, तैटी से, स्पर्स बेंजन, कौ से लेकर मौ तक के 25 बेंजन, इनको क्या चारण में हवा मुख में टच करके निकलती है, हवा मुख में टच करके निकलती है, क्लियर, चलो, नमबर दो, अंतस्थ बेंजन, याद रखना बेटे, यारलावा, चार जो हैं, इनको अंतस्थ, बार बार ये प्रशनाता, कौन अंतस्थ है, कौन नहीं है, चार यारलाव इनके उचारण में हवा मुख में स्पर्ष तो करती बहुत हलका सा स्पर्ष करती है जिसमें जादा स्पर्ष होगा वो स्पर्ष हैं जिनमें हलका स्पर्ष होगा वो अंतस्त हैं एक दम एक एक लाइन में बिटा आगे उस में बेंजल ध्यान रखना बेटे उस्म माने गर्मी उस्मा उस्मा कब होगी जब रगड होगी तो इनके उचारण में वाल मुख में रगडती हुई निकलती है घरसन करती हुई निकलती है इसलिए सः इनको उस्म बेंजन कहते हैं चूके रगडती हुई निकलती है इसलिए इनको संधर्सी बेंजन भी कहते है, आप देखलो बेटा पूछा गया है संधर्सी बेंजन क्लियर हो गया? चलो अब जो है इसके बाद हम सीधे आगये संयुक्त बेंजन पर क्षओ क्षओ त्रव्यास्रव ये चार हमारे संयुक्त बेंजन है clear संयुक्त माने जो दो से मिलकर बनते हैं आधा और पुरा बिल्कुल बेटा आगे अभी आधा सधन रो चला आगे उस्त्रिप बेंजन उस्त्रिप बेंजन का मतलब है बेटे अड़ो और अड़ो ठीक हो गया clear चलो बिल्कुल समय नहीं बिल्कुल तेजी से हिंदी में कुल बेंजनों की संख्या लास्ट कॉइंट है इसके बाद मजे का ट्रापिक सब सुरू कुल बेंजन की संख्या हिंदी में बामन है कैसे मैं बता दू 11 स्वर है 33 व्यंजन है ठीक है बेटे 2 आयोगवाह है ठीक 4 संयुक्त है 2 उस्त्रिप्प्य है जोड लेना सब आगे आपका 33, 11, 44, 44, 44, 44, 42 हिंदी में अगर पुष्टा है कुल कितने बेंजन है कुल कितनी ध्वनिया है तो हिंदी में कुल बेंजन क्या ये बेंजन ना करिए बेटे यहां ध्वनिया कर लीजिए अगर पुष्टा है हिंदी में कुल कितनी ध्वनिया है तो बाउन ध्वनिया क्लियर चल इस्क्रीन स्वाट लोगवाटा पटा हम भी बेटा हमें भी पता है कि कितनी तेजी से कहां से निकलना है अब देखो बेटे बाहे प्रयत्न इसको जरा सा समझ लेना बेटे क्योंकि यहां हम सुरू करेंगे अलप्राण और महाप्राण असली लड़ाई जिसके लिए आपको ये तापिक पढ़ा रहा हूँ अलप्राण महाप्राण अघोश और सभोश देखो बेटे मैंने कहा जब बोलना होता है तो यहां से हवा निकलती है हवा निकल करके यहां आती है स्वर्टंत्रियों को जंकृत करती है तो एक तो हो गया पहला भेद हो गया हमारा वायू या प्राण की दृष्टी से और दूसरा हो गया जंकार या घोश की दृष्टी से ठीक है मैटे आप देखो अब ध्यांदेना की कहने का मतलब बाह प्रयत्म के आधार पर दो भेद है नमबर एक वायू या प्राण नमबर दो जंकार या घोश यह फेफडे से हवा निकलती है यहाँ स्वरतंत्रियों को जंकृट करती है और फिर मूँ से बाहर निकलती है तो एक तो जंकृट करना एक फेफडे से हवा निकलना आगे चलो बीटे नेक्स चलते हैं आप ध्यांदेना अब ध्यान देना कि अगोश अगोश, अज सबसे पहले अलप्राण और महाप्राण, मैंने कहा प्राण, प्राण का मतलब क्या है बीटे, प्राण का मतलब है वाई, कहने का मतलब अलप प्राण, कम वाई, मतलब जिनके उचारण में कम वाई लगती है वो अलप्राण है, अब कौन अल्प्राण है कौन महाप्राण है आईए हम आपको बता रहे हैं ध्यान दीजिएगा देखे ये दो आदमी आपके सामने बैटके पूरी खा रहे हैं अब आपको क्या करना है अल्प्राण और महाप्राण यही दो आदमियों से बना लेना अगर दुनिया का सबसे स तरल तरीका आपके घर दो आदमी आए हैं पूड़ी खाने ये है अल्पप्राण और ये है बेटे महाप्राण अब कौन अल्पप्राण है कौन महाप्राण है देखे आपको बाटना किसको है कर से लेकर मां तक के 25 को 11 स्वर को 4 अंतस्थ को और 4 उश्व इतने को इनको बाट अब सुन बेटे ये 255 बरतन में पूड़ी है कवर्ग चवर्ग टवर्ग तवर्ग तवर्ग पवर्ग एक एक में पांच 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 पूड़ी है अब आपने उठाया देखे ये कितने में विभाजित है कचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच पिर एक कुड़ी इनको दिया और फिर एक कुड़ी इनको दिया और फिर एक कुड़ी इनको दिया ये बरतन खाली ये बरतन थाया आपने फिर आया देखा इनकी पतल खाली ये चुकी है आगे बैठे हैं फिर इनको दिया फिर इनको दिया फिर इनको दिया और फिर इनको दि उन में से पहला तीसरा पांचवा अलप्राण होता है और दूसरा चोथा महाप्राण। खतम याद रखना एक एक बर्ग लीजिए और एक यहाँ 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 लिखते चले जाईए रटने की जरूरत ही नहीं। अब सुनना जब यह 25 खतम अब आप चार वाला यह ले गए तो देखा कि यह तो बहुत खा रहा है तो आपने इनको चारो दे दिया खा भाई को फिर भाग कर यह लाए इनको चारो दे दिया खा भाई को और फिर 11 इनको दे दिया। कहने का मतलkiem बहुत आसान है कि बरगी बेंजनों का पहला, तीसरा, पांचवा, वण अलफण होता है, दूसरा, चौथा महा परान होता है, यह अंतस्ख बेंजन अलफण है, उसम महा परान है, इक्ग्यारहों स्वर अलफण होते, ठीक है, चलो, जिनके उच्चारण में ज्यादा जहंकार होती है, और माने कम, तो सीधी सी बात है बेटे, कि जिनके उच्चारण में कम जहंकार होती है, उन्हें अभोश कहते हैं, और जिनमें ज्यादा जहंकार होती है, उन्हें सभोश कहते हैं, ठीक है, कम जहंकार का मतलब क्या है बीटा ध्यान देना कम जंकार का मतलब ये है कि कम ताकत लगे बोलने में तो याद रखना वेटे वरगी अबेंजनों का वरगी अबेंजनों का ये काब ऊजिए एक ट्रिक यहां भी देता हूं देखो आप मातरा लगाना जानते हैं और की एक मातरा और की कितनी मात्रा एक मात्रा घो की दो इसका मतलब वर्गी अव्यंजन जो है या सपर्श अव्यंजन जो है बेटे वर्गी अव्यंजनों का पहला दूसरा वर्ण अभोश होता है और तीसरा चौथा पाँचवा सभोश होता है स स स से याद रख लेना तीनो स अभोश होते है बाकी जो बचे यार लव और यारस्वद लोगे दा चलो स्क्रीन सॉट लो पटापट कुछ नहीं एक से याद हो गयार एक दो माने बर्गी अव्यंजनों का पहला दूसरा स माने तीनो स अभोश है बाकी जो बचे सब सबोस है कटम काम कुछ नहीं चलो तो ये रहा आप कहां एक चीज और बहुत पूछा जाता है बिटे हिंदी में अकसर अमानक वर्ण जो है आप सीटेट में देखते होंगे अमानक वर्ण बहुत पूछा है हिंदी में कि निम्न में कौन अमानक वर्ण है ये देखे पूछ तुस्वर और अमानक वर्ण ये दो पहले टापिक से सीटेट के बहुत पट कॉंसेप्ट है जहां से खूब प्रस्ण बने है तो ध्यान रखना बिटे यहां मैंने आपके सामने दो गाड़ी आखे दखी है आप इनको देखते ही समझ जाओगे देखो मेरे बच्चे ये गाड़ी वो है ये वो गाड़ी है जो अब नहीं चलती अब नहीं चलती मतलग ये बंद हो गई है ठीक है और इसका मौडर्न रूप ये है अब चलने लगी अब चलती है इसका मौडर्न रूप समझे आप देखो इसी से समझ लेना जिंदगी में कभी रटना नहीं पड़ेगा क्या कि ये है अमानक वर्ण अब समझ गए बेटे अब कुछ समझाना ही नहीं चित्र ने सब बता दिया या क्या कि वर्णों का वह रूप जो पहले चलता था आज नहीं चलता वो अमानक है जैसे मैं बता दू बेटे याद होगा आपको पहले लो इस तरह से लिखा जाता था आज लो इस तरह से लिखा जाता है ये अमानक हो गया पहले भा इस तरह से लिखा जाता था आज भा इस तरह से लिखा जाता है ये अमानक हो गया पहले जह इस तरह से लिखा जाता था आज जह इस तरह से लिखा जाता है तो ये सब अमानक है तो मतलब वरणों का वहरूप जो कभी था पर आज नहीं है प्रचली वो अमानत है इसके साथ ही पहला टॉपिक खतव देखो बेटा जो मुझे बेस बनाना था वो मैं बेस बना लिया अब आते हैं आपके में टॉपिक पर आपने बार बार देखा होगा सीटेट में कोश्चन आता है निम्मे में कौन भाव आचक संग्या है निम्मे में भाव आचक संग्या मैंने भी वही वही चीज़े ली है बेटे देखो पहने चर्पर में बहुत से बाते थी लेकिन मैंने केवल वही लिया जो सीटेट में आती है अब यहां मैं बिना पढ़ाए तो बेस मन बन नहीं सकता था, अब यहां मैं आपको जो पढ़ाऊंगा संग्या, संग्या में भी में बहुत सी बाती नहीं करूँगा, के वल मुल्ग चीज आपको विधिवद समझाओंगा भाव प्रस्वा जुक्त पेपर उठा करके यह न कहिएगा कि गुरुजी ऐसे करें अभी समय है एक बार खुब मिला लिजेगा कि हां गुरुजी ने कितना सही कहा कितना गलत कहा अगर गुरुजी ने गलत कहा हो तो बताना बेटे बसरते एक ही चीज है कि बेटा मैं तो आपके लिए जी जान दगा अब आप लोग भी थोड़ा सा अगर वो कर देंगे तो आप भाई बहनों से बहुत उम्मीद है मुझे बहुत उम्मीद है बेटे कि देखो मेरे बच्चे ऐसा है कि भाई ब्याकरण तो है ही कितना जल्दी समेटू मैं कितनी जोली फैला दूं लेकिन फिर भी इसलिए चि पांचो नमबर लेकर जाएगा बेटे चलो संग्या देखो मेटे आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कोई व्यक्ति हो कोई वस्तु हो आप सब जानते हैं किसी व्यक्ति वस्तु स्थान या भाव के नाम को संग्या करते हैं सबको पता है क्या किसी व्यक्ति वस्तु स्थान या भाव के नाम को संग्या खते हैं clear चलो आपको सब पता यह चीज आसान है यही नहीं देखो बेटे भाव मतलब जैसे देखें यह हंस रहे हैं हंसना एक भाव है खुशी का भाव है इनके चेहरे पर यह एक अस्थान है यह डाउं का ग्रिश्य है एक अस्थान है एक ब्यक्ति है एक वस्टू है इनको संग्या clear चलो परिभासा लिखने की जरूरत ही नहीं है संग्या के भेद ध्यान देना बेटे संग्या जो है हमारी संग्या के भेद एक दो तीन चार पाँच अगर अच्छा ट्रिक लगे तो सेर करना संग्या के भेद निखा हमने क्या अगर उपर अस्पश्ट कम दिखे तो हमने निखा संग्या के भेद एक दो तीन चार पाँच संग्या के पाँच भेद होते हैं कौन कौन से बेटे ब्यक्तिवाचक संग्या ब्यक्ति वाचक नमबर दो जाति वाचक नमबर तीन भाव वाचक नमबर चार सम्मुह वाचक और नमबर पांच द्रव्य वाचक यही संग्या के पांच भेद हैं बेटे ठीक है अब चलो एक एक भेद ले करके हम उसकी चर्चा करते हैं देखों बेटे नमबर एक हम यहाँ शुरू करेंगे व्यक्ति वाचक संग्या नमबर एक पर क्या शुरू करेंगे व्यक्ति वाचक संग्या पांच भेद पता चल गया अब ध्यान देना बेटे एक जुगार कोल एक लाइब में खतम कर दूँगा यार कुछ नहीं, बस कोई किताबी परिभासा नहीं, बस एक लाइब में खतम संग्या क्या, जहां एक जैसे कई हूं, हम एक को लें, बाकी को छोड़ दें, जहां एक जैसे कई हों, हम एक को लें, बाकी को छोड़ दें, वह संग्या व्यक्तिवाचक संग्या कहलाती है, जैसे मैं बताओं बेटे, जैसे आप देखो राम, आप सुनना, मैं किताब की भासा नहीं मोलूँगा, इक गम जितना सरल मैं आपको दे सकूँ, बस, जैसे दुनिया में लाको करोणों नाम के आदमी है, जब हमने राम कहा, तो केवल एक को लिया, बाकी को छोड़ दिया, जैसे हमने कहा, सो मवार, अब देखो बेटे, सब्ता हमें साथ दिन होते हैं, जब हमने सो मवार कहा, त को ही एक संग्या जिसको लेंगे, वो ब्यक्तिवाचक है, जैसे महने कहा, जनवरी, बारह महीने होते हैं, केवल एक लिया, क्लियर हो गया, ब्यक्तिवाचक संग्या, मतलब जहां, जैसे अब आप से मालीजी, पूछ लिया, आप से अगर पूछ लिया, कि 26 जनवरी आने व बाकी को छोड़ा और जो बाकी को छोड़ा केवल एक लिया तो इसका मतलब यह कैसी संग्या है ब्यक्ति वाच्च अ produk है एक लियर आसान से प्रशन, इस तरह के प्रशन आए है आपके देखली जेगा पेपर उठागा देखेए शीटेट का बार बार पूछा है सब्ड देकर के पाई जैसे अपका ब्याखर कहा है गध्यांस् पध्यांस में है गध्यान से कोई एक सब्द ले लेगा और आपसे कहेगा कि इस सब्द में कौन सी संग्या है गध्यान से एक सब्द ले लेगा और आपसे कहेगा इस सब्द में कौन सी संग्या है तो अब आपको जो पता होगा कि ब्यक्ति वाचक है कि जाति वाचक है तभी तो बता पाएंगे, बार बार ये question आए है, आप देख लीजिए, आप से पुछा गया है कि फूल कैसी संग्या है, पुष्प कैसी संग्या है, आप से पुछा गया है, दुख कैसी संग्या है, उन्य कुछ चित्र लगाए हैं। क्योंकि आप कहेंगे यह कौन है? तो आप कहेंगे कि यह पंडित जी है। यही से एक बार में खत्व। आप कहेंगे यह कौन है? तो आप कहेंगे यह मौलवी शाहब हैं। कौन है बिटे मौलवी शाहब हैं आप कहेंगे ये कौन है तो आप कहेंगे कि ये यादो जी हैं भाईया दूध का कारोबार कर रहे हैं हमारे यादो जी इन्वी लुगों की बदाउलत आप भी पा जाते हैं ये कौन है ये खेती का काम कर रहे हैं तो भाईया चलो ये हमारे म अब सुनना बेटे ये नए कि करते ही है जो चीजें है आप जखो बेटे अब सुनना बस एक लाइव में सारा मामलाकत शतम यदि आप ने कह दिया पंडित जी तो केवल इस पंडिजी का बोध नहीं दुनिया में जितने पंडिजी हैं सब सामिल हो गए उसमें कहा एक आए सब मतलब जहां हम एक का नाम ले और उस जैसे जितने हैं सब उसमें सामिल हो जाए वो संग्याद जातिवाचक है यह किताब की भासा नहीं है एक काव कहें और उस जैसे सब आजाएं उसमें वो जातिवाचक है जैसे आपने पंडिजी कहा जितने पंडिजी हैं सब आगए आपने यादव जी कहा जितने यादव जी हैं सब का बोध हो गया आपने मौलवी शाहब कहा जितने मौलवी शाहब हैं सब का बोध आपने मौरिया जी कहा जितने मौरिया जी हैं सबका बोद कहने का मतलब जब एक का नाम ले और उस जैसे सब उसमें सामिल हो जाए तो उस संग्या को जातिवाचक करते है जब एक से केवल एक हो तो ब्यक्तिवाचक और जब एक से उस जैसे सब आ जाए जैसे आपने अगर कहा बेटे कलम, तो कलम कहा, तो कलम कहने से दुनिया में जितनी कलम है सबका भूद, इसका मतलब यह जातिवाचक है। सब का बूद आपने कहा किसान, जितने किसान हैं सब का बूद अब इस से ज़्यादा क्या इसमें पढ़ाना जब एक का नाम ले, अगर कोई ऐसा सब्द दिखाए दे, जिसको कहने से उसके समान जितने हैं सब उसमें आ गए हैं तो समझ लेना वो जातिवाचक संग्या है जैसे आप से पूछ लिया कि सड़क कैसी संग्या है सीटेट में कोश्चन पूछा है पुस्प कैसी संग्या है तो आपने कहा फूल फूल माने दुनिया में जितने भी फूल है चाहे कमल का हो, गुलाब का हो, गेदे का हो, सब फूल आगे, इसका मतलब जाती बाचक, तो जब एक कहें और सब आजाएं तो जाती बाचक, ठीक है, clear, चलो, अब असली लडाई तीसरी संग्या पर लड़नी है बेटे, असली लडाई, देखो बेटे, भाव आचक, असली ल वाली संग्या, अब भाव के दो रूप हैं, ध्यान देना, दो रूप हैं भाव के, एक भाव का मतलब होता है बेटे, हमारी फीलिंस, हमारे इमोशन, जैसे ये आदमी हस रहा है, क्या कर रहा है बेटे, ये आदमी क्या कर रहा है, हस रहा है, तो इसमें हसी का भाव है, है क हमारे जो है टाइपिस्ट लोग है भाईया जिन्होंने इतना मेहनत से करके पीडिये बनाते हैं तो ये क्या है ये प्रसन्न है मुस्कुरा रहे हैं इनमें भी हसी का भाव है तो मेरे कहने का मतलब बिटे पहला तो भाव का मतलब है जो हमारी emotions हैं जैसे त्याग छमा दया समर पाण हसना क्रोध रोना सीटेट में यहां से जरूर एक कोशन आया है आप देखो पांच साथ बार कोशन आया क्रोध कैसी संग्या है उत्साह कैसी संग्या है दया कैसी संग्या है ये सब क्या है भाव आचेट संग्या क्यों क्योंकि ये हमारी भावनाएं है ये हमारे personal emotions है ठीक है बेटे ठीक है हाँ आगे चलते हैं बेटे गाड़ी गाड़ी का मतलब है बेटे जाती हो आचक गाड़ी कहा दुनिया की हर गाड़ी का बोट यह ना सोचिये कि देशत भी देशत है तो क्या होगा कोई नहीं जब एक को कहा सबता बोट तो जाती हो आचक संगया ठीक है बेटा चलिए आगे चलते हैं बात समझ में आई भाव आचक संगया का पहला मतलब समझ में आ गया कि भाव आचक संगया का पहला अर्थ है अगर कहीं हमारी emotions हमारी भावनाएं दी गई हो तो उसे भाव आचक संग्या कहते हैं जैसे जो है हसी, कुरोध, प्रेम, दया, त्याग, समर्पन ये सब भाव आचक संग्या हैं चलो बेटे, भाव आचक संग्या का जो दूसरा अर्थ निकलेगा वो दूसरा अर्थ एक चीज़ ध्यान रखना बेटे क्या दूसरा आर्थ जो निकलेगा वो है जातिवाचक संग्या का गुन भावाचक संग्या का मतलब है जातिवाचक संग्या का गुन मतलब जातिवाचक संग्या में यदि कोई विसेस्ता पाई जाए तो वो भावाचक है जैसे मानव जातिवाचक है मानव कहने से दुनिया में जितने मानव है सबका दो अब मानव में काहे का गुंपाया जाता है मानवता का इसका मतलब मानवता कैसी संग्या है भाव आचक तो किसी भी जातिवाचक संग्या में यह कोई गुण है जैसे मैं बताओं इस्त्री इस्त्री में स्त्रिक्ट्व का गुन है तो ये कैसी संग्या है भाव आचक है कि नहीं बिटे इसी तरह से अगर आप कहें लड़का लड़का में लड़क्पन का गुन है ये कैसी संग्या है भाव आचक तो किसी भी जातिवाचक संग्या का जो गुर है दूसरी चीछ सुले लेना अब और यहां ठ्रिक ले लो बेटे यदि किसी भी जातिवाचक संग्या में कोई प्रत्य लगा दिया जाए तो वो भाववाचक बन जाती है लड़का में पन प्रत्य लगा स्त्री में तो प्रत्य लगा मानव में ता प्रत्य लगा कहने का मतलब अगर चार सब्द दिये हो और पूछा जाए कौन भाववाचक है तो जिसमें प्रत्य लगा हो वही मार देना वही उत्तर सही होगा बात अस्पश्ट मामला समझ में आया क्योंकि भाव आचक नहीं पगड़ पाते लो तो भाई यह ट्रिक है क्या कि जिसमें भी प्रत्य लगा हो उसको भाव आचक संध्या बना देना भगवान ने चाहा तो सही हो जाई यही नहीं अगर कई-कई में प्रत्य लगा हो, तो जिसमें जादा प्रत्य लगा हो उसको लगाना, जैसे मैं उदारव जूँ, एक बार आपके correlated का ही question है, पुछा है भाव आचक संध्या है, प्रसनाया है भाव आचक संध्या है, क्या पुछा है? राष्ट्र राष्ट्रिय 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 राष्ट् राष्ट्र में ये लगा तो राष्ट्री ये बना फिर यता लगा तो राष्ट्री ये था इसका मतलब इसमें दो प्रत्य लगे है अब इससे सरल कहां हो सकता है यार कि जिस सब्द में प्रत्य लगा होगा वही प्राया भावाचक संग्या होगी और अगर कई में प्रत्य ल बात असपर चल आगे चलते हैं यही नहीं देखो बेटे स्क्रीन साट लो पटाप पटाप चल दूसरा है विशेशन का गुन मतलब अगर कोई विशेशन में कोई गुन गुन तो वो भी भाव आचक होगी जैसे चोर विशेशन है चोर आदमी हम कहते हैं तो चोर में चोरी का गुन पाया जाता है यहां भी वही concept यह प्रत्य लगा विद्वान विशेशन है विद्वान में विद्वता का गुन पाया जाता है ता प्रत्य लगा सुन्दर विशेशन है सुन्दर में सुन्दरता का गुन पाया जाता है ता प्रत्य लगा कहने का मतल किसी भी सेशन में अगर प्रत्य लगा देंगे तो वो भावा चक्षंग्या बन जाएगी clear नमबर चार सर्वनाम से भावा चक्षंग्या सर्वनाम का गुण अब दिखो बिटे जैसे अपना एक सर्वनाम है अपना में पन प्रत्य लगा दिया तो क्या बन गया अपना पन इसी तरह से अपना एक सर्वनाम है तो प्रत्य लगा दिया अपना तो तो कहने का मतलब यहां भी वही बात निकल कर आई बस यह तीन पूछे जाएंगे आपसे तो ध्यान रखना बिटे किसी भी जातिव आचक संग्या में किसी भी बिसेशन में या किसी भी सर्वनाम आगे होता है क्रिया में भी होता है और अब्बे में भी पर क्रिया अब्बे तभी नहीं पूछा गया आपके यहां यह तीन पूछे गए हैं तो ध्यान लखना अगर इनमें कोई प्रत्य लगा दिया जाए तो वो भाव आचक संगया है ये चीज आपको प्रस्ण सॉल्ब करने में 99% कर देगी 99% आपका question सही उत्तर निकल जाएगा दूसरी चीज एक प्रस्ण भाव आचक संगया में ओर आता है बहुत तेजी से जैसे पुछा कि मानव की भाव आचक संगया है मानव की भाव आचक संगया अब मानवता मानेवता ऐसे करके दिया तो सुरो पेटे जब एक सब्द दे और तहे इसकी भाव आचक संगया कौन सी है तो बस एक काम करना क्या पता है सीधा सीधा इसमें जो सुद्ध सब्द हो उसी क को टिक मार देना, कुछ सोचना ही नहीं, उत्तर सहीं जएगा, जैसे पूछा मानव की भाव आचक संग्या है, मानवी, मानव, मानवता, मानवेता, मानवता, तो सीधे-सीधे इन चारों में मानव तो आलेडी यहां प्रस्में ही है, और उन तीनों में जो सुद्ध सद्ध है वो मानवता ही है, बाकी दोनों गलत है, मानवता, ठिक मारो, काम खतर, तो बेटा, अगर यह चीज थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे, तो भाव आचक संग्या कभी गलत नहीं होगी, बात सत्म, आपके यहां यह तीनों संग्याएं ही आती है, ब्यक्ति, जातिया और क्लियर हो गया, चलो बेटे, थोड़ा सा एक बार शेयर करें सारे लोग रूप करके तो, एक बार सारे लोग रोटी, हाँ अब आप बताईए जड़ा सा रोटी कौन सीशन गया है, बताएं चला, आप लोग बताएं जल्दी से, रोटी, देखे हमारे एक भाई ने प्रश् पहली बाद तो एक ही जाद रखना, कि रोटी में एक कन्फ्यूजन आजाएगा, क्या कन्फ्यूजन आएगा, अब मुझे आप जो है, आगे की संग्या पढ़ाने दो फिर पढ़ा लेना, ठीक है, क्लियर, कि उसका कारण है, आगे अपने आप आपको ये उत्तर मिल जाए अब आप सीधे सीधे ये समझ लो बेटा, कि जहां भी, जहां भी किसी निश्चित दायरे में, किसी निश्चित दायरे में ताफी संख्या में ब्यक्तिय, ब्यक्तिया वस्तु एकत्र हों, वो सम्मू है, और उस सम्मू का जो नाम है, वो सम्मू आचक संग्या है, जैसे य एक सम्मू हो गया और इस सम्मू का नाम है कक्षा तो कक्षा कैसी संग्या हो गई सम्मू हुआ चक यहां इस निश्चित दायरे में लाकों बेचने खरिदने वाले लोग एकत्र हैं तो यह एक सम्मू हो गया इसका नाम है मेला यह निश्चित दायरे में तमाम पेसेंट डॉ का बोध कराएं तो समझ लेना वो कैसी संग्या है समु आ चेक संग्या मेला अस्पताल बिद्याले कक्षा पुस्प नोट करो पुस्प का जैसे गुच्छा होता है तो गुच्छा पुस्प नहीं गुच्छा, गुच्छा पूलों का होता है घौ। फलों की होती है काफिला, कार्वाँ ठीक है टुकडी सेना की होती है लसकर लसकर भी सेना है राजा जब अपने सब के साथ चलता था ठीक है तो यह सब की सब हमारी क्या है सम्मूह वाचकस भिखाई बात उस पश्ट चो नेक्स चलते हैं द्रव्यवाचक समग्या देखे बेटे यहां तमाम चीजें दिख रही है आपको आपको दिख रहा है यह गेहूं है यह दूध है यह फल और सबजिया अब यहीं से देखना आप जो प्रस्म पूछ रहे थे बेटे यह फल और सबजिया है में नापते हैं इसको भी किलो में नापते हैं कहने का मतलब जिस संग्या को हम नाप या तौल सकते हैं वो संग्या है जो है द्रव्यवाचक संग्या है जिसे नाप या तौल सकते हैं अब दोखो पटे रोटी को न तो नाप सकते हैं न तौल तो तो रोटी का मतलब चाहे वो बेशन की रोटी हो, चाहे वो आटे की रोटी हो, चाहे वो मैदे की रोटी हो, चाहे वो जैसी रोटी हो, मोटी रोटी हो, पतली रोटी हो, जैसी भी रोटी हो, हर तरह से रोटी माने, रोटी कहने से जितनी भी रोटी हैं सबका बहुत, इस अब समझ में आ गया क्योंकि अनाज से बनते हैं तो कई बार लोग इस चीज को कल्फूज करा देता है जानाज को नापा तौला जाता है तो रोटी द्रब्या नाज सीधे-सीधे द्रब्य का मतलब जिसे प्रत्यक्स नाप या तौल सके जैसे गेहूं को नापते हैं दूद क को नापते हैं फल सब्जियों को नापते तौलते हैं ठीक है तो कहने का मतलब जिसे नापा या तौला जा सके वो द्रब्य वाच चाहिए असपश्ट है आपके सामने चित्र मामला ठीक है चलो बेटे संग्या अब इसके बार हम अगला टापिक सुरू करते हैं विसेशन ब आपका जो लेबल है बस उसी लेबल पर चलता जा रहा हूँ यही नहीं इसके बाद तो और आसान कर दूँगा यार इसके बाद तो एक आप एक टापिक तो ऐसा है न दोस्त क्रिया भी सेशन मैं क्यों चार लाइन लिख दूँगा बस उसी में पूरा पाठ खतम कुछ ठीक है चले तो जरा सा हम पानी पी लेंग बार आये शुरू करते हैं बिसेशन ठीक देखो यार एक चीज़ ध्यान रखना बेटा मुझे भी पता है मुझे भी पता है कि मैंने कल जब बात आई व्याकरण के मैराथन की तो मैंने सर से कहा भी कि सीटेट में व्याकरण की भूमिका नव के बराबर होती है तो सर का एक स्टेटमेंट मुझे बहुत अच्छा लगा उन्होंने कहा बिजय जी किसी दिन बीना नमक की दाल खाई है आपने हम कहें हाँ सर बोले कैसी लगती है हम कहें सर बिलकुल अच्छी नहीं लगती बोले जो चीज दाल में नमक के बराबर है अगर आप वह भी छोड़ देंगे तो भी हमारी सीटेट की जो कख्षाएं हैं वो बेस्वाद हो जाएंगे इसलिए एक प्रशन से मेरा बच्छा अंदर और बाहर होता है एक प्रशन से उसके हाथ में पे पास और फेल की माक सीथ होती है तो यहां तो पाँच प्रशन की आप बात कर रहे हैं वही वही टापिक पढ़ा दीजिए मेरे बच्छों को और बिल्खुल स्टार्ट कट में जो सीटेट में कोश्चन आते हैं इसलिए मैंने देखो प्रशन भी का तमा मैंने आपके ऊपर छोड़ दिया कि मेरे मुझसे पढ़ कर जाईए और प्रशन फुद से देख लिजे क्यों कि अगर मैं कोश्चन लेता तो पचास कोश्चन लेता एक घंटा और लग जयाता मुझसे पढ़ कर जाईए और सीटेट के प्रशनों में से पेपर में से प्रशन मिलाईए संग जो है आप ब्याकरण के अगर कहीं असुविधा आए तो सोचना की गुरू जी फेल है लेकिन नहीं आएगी केवल पांसर को दिमाग में एक बार रख लिया तो कभी असुविधा आएगी ही नहीं यार बस एक काम और करना एक बार जड़ा जोर लगाओ सब लोग यार एक बार जोर लगाओ देखो बहुत देर से आप 35 पर उनके हैं ठीक है एक बात अच्छी है कि जितने मेरे भाई आना वो इंट्रेस्ट लेकर पढ़ रहे हैं मेरे बच्चें इंट्रेस्ट लेकर पढ़ रहे हैं पर यार पांच हजार की तो बात और है एक बार चालीश ड़का दो जोर लगा तो यार मैंने कहा नहीं अभी लास्ट में एक चैप्टर तो मैं चार लाइन में खतम कर इस घोड़े का रंग क्या है यहां हम क्या देख रहे हैं पेटे एक घोड़ा देख रहे हैं इस घोड़े का रंग क्या है यह घोड़ा लाल है यह घोड़ा है और घोड़ा क्या है पेटे लाल है एक आदमी देख रहे हैं यहां आदमी क्या है यहां आदमी लंबा है यहां एक पेड़ देख रहे हैं यहाँ पेड़ हरा बस आदमी ही देखिएगा यहाँ एक पेड़ देख रहे हैं यहाँ पेड़ हरा है कहने का मतलब घोड़ा कहने से दुनिया में जितने भी घोड़े हैं सबका बोद इसका मतलब घोड़ा जाती वाचक संग्या है आदमी कहने से कि किसी भी संग्या की जो विसेस्ता होती है खोड़े की विसेस्ता है कि वह लाग है आदमी की विसेस्ता है कि वह लंबा है और पेड की विसेस्ता है कि वह हरा है इसका मतलब किसी भी संग्या की जो विसेस्ता होती है उसे विसेसन कहते बात अस्पष्ट हो गई यहीं से कोई परिभासा लिखने की जरूरत नहीं हाँ ये ध्यानत न संग्या के साथ साथ सर्वनाम की भी तो किसी भी संग्या या सर्वनाम की जो विसेशता होती है उसे क्या कहते हैं विसेशन कहते हैं clear किसी भी संग्या या सर्वनाम की जो विशेशता होती है उसे विशेशन कहते असपश्ट चल जल्दी करो चलिए विशेशन के भेड ध्यान देना बेटे कुछ नहीं करना कुछ नहीं करना ये देखो मैं लिक रहा हूं विशेशाण और सीटेट में विशेशन और संग्या से तो आएगा ही यार इसको कोई रोक नहीं सकता विशेशन एक दो तीन चार अब कभी नहीं जिंदगी में भूलेगा विशेशन के कितने भेड है चार भेड अगर अच्छा लगा तो सेर करना विसेशन, एक, दो, तीन, चार, विसेशन के चार भेद हैं, कौन-कौन से हैं बेटे, मैं बता दूँ आपको, नमबर एक, सार्वनामिक विसेशन, सुनो बेटे, नमबर एक, सार्वनामिक विसेशन, देखो बेटा, ध्यान रखना, सार्व, एक मिनिट हो सकता है, नीचे लि कहने का मतलग जब कोई सर्वनाम विसेषन बने तो उसे क्या पहेंगे सार्वनाम एक लाइन में बता दूँ एक लाइन में सुन लेना पहले तूधारन देता हूं जैसे यह घोड़ा है अब यहाँ देखो बेटे घोड़ा सब्द संग्या है और घोड़ा से पहले यहाँ आया है इसका मतलब यह घोड़ा है यही घोड़ा है यह घोड़े के सिमा दूसरा कुछ नहीं है उसकी स्थिति को निश्चित कर रहा है और निश्चित करना ही विशे सता बना रहा है ठीक है यह बिसेशन हो गया खोड़ा संगय की बिसेशता बता रहा है तो क्या हो गया बिसेशन और यह चुकी बिसेशता बता रहा है प्लस सारवनाम भी है तो दोनों को मिला दिया तो क्या बन गया सारवनामी बिसेशन क्लियर क्लियर हो गया बीटे इसी तरह से यह वह तमाम जो हैं देखो बिटे चल यह ठीक है मैं बता रहा हूं चलो मैं बता दे रहा हूं आपको आपने कहा कि जो है पानी परात को हाथ छुयो नहीं नैनन के जलसो पग धोयो कर रहे हैं कि सर इसमें कौन सा रस है तो ध्यान देना बिटे सीधे सीधे वातसल्य रस का कोई मतलब ही नहीं यार सुदामा करिशन के बच्चे थोड़ी हैं वातसल्य रस का मतलब होता है जहां माता पिता और पुत्र पुत्री का प्रेम हो वहां सुदामा को देखकर क्रिशन का मन दुखी है करून रस है यार सिंपल सा है क्या इसमें है अगर कोई कुछ इदर उदर बताता है तो समझो गलत बता रहा है कुछ है ही नहीं सीधा सीधा करूड़रस क्योंकि सुदामा की दसा देख करके क्रिशनी दुखी है और जहां दुखा स्थाई भाव मन में आता है वहां करूड़रस होता है चलो बेटे ये बात समझ में आ गई अब सुनना यहां एक प्रिक लेलो सारा काम खता है क्या यदि किसी संग्या से जश्ट यदि किसी एक से ही सारा काम खता है यदि किसी संग्या से पहले यह वह आया हो तथा विकल्प में सार्वनामिक विशेशन दिया हो तो यही सही होगा वाकि कुछ मत करना न सार्वनाम लगाना न विशेशन लगाना अगर किसी संग्या से जश्ट पहले यह वह और इसी से आपका 100% काम चलेगा यह भी बता दू किसी संग्या से जश्ट पहले यहवा आया हो और आपके विकल्प में सारवनामिक विशेशन हो आँख मूद के सारवनामिक विशेशन मार देना कोई गलत करने वाला पैदा नहीं हुआ है बात खत्म सारवनामिक विशेशन एक लाइन में खत्म और यही आना है, जब भी आएगा यहवा ही आना है, आप देख लेना बार-बार प्रशनों को, इतना confidence से मैं इसले करा हूँ क्योंकि मैंने कई साल पेपर पर research किया है, तो अगर किसी संग्या से जश्ट पहले यहवा आया और विकल्प में सारवनामिक विशेशन है, बस वही मारना दूसरा कुछ छूना ही मत, कभी जीवन में गलत नहीं होगा, चलो बेटे, नमबर दो चलते हैं संख्या वाचक विशेशन, देखो बेटे, अगर किसी संग्या से पहले कोई संख्या आये, जो उस संग्या की विशेश्ता बन जाए, तो उसे संख्या वाचक किसी संग्या से पूर्व, कोई संख्या आये, जो उसकी विशेश्ता बन जाए, जो उसकी विशेश्ता बन जाए, इसी को कहते हैं संख्या वाचक विशेश्ता, जैसे दस आदमी, अब यहाँ आदमी से पहले दस संख्या आ गई है, और आदमी की विशेश्ता है कि वो दस हैं, clear? छह ट्रेने छह गाडियां अब यहाँ गाडियां संग्या है बेटे गाडियां से पहले छह आ गई है इसका मतलब यह संख्या वाच्छत है तो किसी संग्या से आप जैसे वाक्ष में मैं दिखा दू चौराहे पर तीन कुट्टे लड़ रहे थे चौराहे पर तीन कुट्टे लड़ रहे थे अब यहां देखो बेटे कुट्टे संग्या है और कुट्टे की विशेष्टा है कि वो तीन है इसका मतलब तीन विशेष्ण है क्यों क्योंकि जो संग्या की विशेशता बताता है उसे विशेशन कहते हैं और ध्यान देना बेटे जिस संग्या की विशेशता बताई जाती है उसे विशेश से कहते हैं इसका मतलब यहां जो कुत्ते सब्द है वो संग्या है और संग्या होने के कारण विशेश से भी है बा आस बात और ध्यान रखना वेटे कि जो संग्या होगी उसे विसेश से कहेंगे और जो संख्या होगी उसे विसेशन कहेंगे तो ये भी याद रखना विसेश से विसेशन भी पूछता है निम्न में कौन विसेशन है तो जो किसी की विसेशन बता सके किसी संग्या की वो विसे लगाना जो विसेशन जिसकी विसेशता बन जाए वो विसेशते है बहुत आसान है ठीक है देखो बेटे संख्या निश्चित भी हो सकती है अनिश्चित भी हो सकती है इसलिए संख्या वाचक विसेशन दो तरह के होते हैं निश्चित संख्या वाचक अनिश्चित संख्या व तो निश्चित संख्या वाचक और जब संख्या अनिश्चित हो तो अनिश्चित संख्या वाचक ठीक है क्लियर अगला परिमार परिमार का मतलब ही होता है बेटे नाप तौल परिमार का मतलब क्या होता है नाप तौल कहने का मतलब है जिस विशेशन को नापा या तौल आ ज तो समझ लेना वो परिमारवाची बहुत आसान है क्या यदि संग्या से पहले कोई नाप तौल की इकाई आए संग्या से पहले कोई नाप तौल की इकाई आए तो वह परिमारवाचक विशेशन होती है संग्या से पहले कोई नाप तौल की इकाई आए जैसे दो किलो अमरूद अब आप यहाँ देखिए अमरूद की संग्या कितनी अमरूद जो है इससे पहले दो किलो आया और दो किलो नाप तौल है और यह अमरूद की विशेशता है कि दो किलो है तो सीधी सी बात है परिमार है नमबर दो जैसे हम कहें जो है अगर तीन पाव लड़ू अब यहाँ भी देख लो बेटे तीन पाव चुकि यहाँ तीन आते ही लोगों को लगता है संख्या नहीं लेकि इसके साथ पाव लगा है पाव मनने नाप तौल की इकाई तो लड़ू की विशेषता है कि वो तीन पाव है और तीन पाव क्या है पेटे नाप तौल है इसलिए इसको क्या कहेंगे परिमार तो सीधी सी बात है किसी संख्या के पहले यादि कोई नाप तौल की इकाई लग जाए तो समझना वो परिमार वाचक विशेषन है और वह स संगया विसेश से हो जाएगी जैसे दुकानदार ने 8 मीटर कपड़ा बेचा अब कपड़े की विसेशता है कि वो 8 मीटर है और 8 मीटर नाप की काई है तो सीधी सी बात है कि 8 मीटर कपड़े की विसेशता है कपड़ा विसेश से 8 मीटर विसेशन है कैसा विसेशन है परिमार वाचक क्योंकि नापतौल है अच्छा ये भी देखना परिमार भी निश्चित और अनिश्चित दोनों हो सकता है कैसे निश्चित परिमार का मतलब जैसे ये कहा आपने दो किलो तीन पाव अब ये न इस से कम हो सकता है न इस से ज़ादा लेकिन अगर हम कह दें कुछ किलो अमरूत कुछ पाव लड़ू तो ये क्या है ये अनिश्चित है क्यूं क्यूंकि कुछ किलो का मतलब दो किलो चार किलो जो है पांच किलो भी हो सकता है कुछ पाव माने दो पाव एक पाउ तीन पाउ कुछ भी हो सकता है तो कहने का मतलब है कि ये क्या हो जाएगा परिमारवाचग क्लियर और निस्चित और अनिस्चित दोनों चल इस्क्रीन साट नेक्स्ट गुरवाचग विशेशन ए बेटा सुनो इसको पढ़ना ही नहीं है क्यों नहीं पढ़ना है मैं बता दूँ जैसे मैं बताऊं आपको आपको सीधा सीधा उदारण देता हूँ आया है आपके प्रशना है सीटेट का मोटा लड़का मैं बहुत इसको उदारण देता हूँ मोटा लड़का दोड कर भागा मोटा लड़का दवर कर भागा ओर पुछा इसमें बिसेशन कौन सा है तो सीडिनी सी बात है कि जो संग्या की बिसेश्ता होगा वो बिसेशन है तो जब भी बिसेशन कुछा जाए पहले संग्या को अंडरलाइक कर लिजे जितने भी संग्या है और देखी किसके साथ कोई विशेष्टा है जो विशेष्टा है वही विशेष्टा है इसमें केवल एक संग्या है लड़का और लड़के की विशेष्टा है कि वह मोटा है इसका मतलब यह विशेष्टा है लेकिन अगर मालीजिये इसी प्रस्म में नापतोल की इकाई हो, और अगर तीनों नहीं है, तो गुणवाचक, तो सिंपल सी बात है, यह क्या है, गुणवाचक इसमें पढ़ना ही कहा है, यार, बैस, सीधे से आप देख रहे हैं, कि ना तो यह कोई मोटा कोई सर्वनाम है, है कि ने, हां, ना तो मोटा क्या है, ना त कोई विसेशन, तो समझ लेना वो गुनवाचब विसेशन है, सबसे सरल तरीका बता दिया, जैसे लाल कपड़ा, लाल घोड़ा था वहाँ, आपसे कहा लाल भोड़ा, अब यहाँ जो है घोड़े की विसेशता है कि वो लाल है, अब यहाँ लाल रंग क्या है बिटें, लाल जो है यह विशेशन है, कैसा विशेशन है, तो सीधी सी बात है कि यार लाग न तो सर्वनाम है न संख्या है न परिमार है, तो सीधी सी बात है कि गुण है इसमें पढ़ना ही क्या है, तो देखो बेटे, यह तो रहा तरीका फटा-फट साल्व करने का, बट एक चीज ध्यान लखना संग्या के गुण जैसे यह है संग्या के स्वभाव यह संग्या की दसा का बोध कराता है उसे गुण वाचक बिशेशन कराता है स्वभाव माने जैसे हम कहा दे बेटे जगडालू महिला अब यहां महिला की विसेस्ता है कि वो जगडालू और ये उसका स्वभाव है तो ये गुणवाचक है दसा जैसे हम कह दे बीमार आदमी आदमी की विसेस्ता है कि वो बीमार है गुणवाचक है तो सीधी सी बात है कि इससी संग्या के गुण, उसके सभा, उसकी दसा का बोध कराने वाला विशेशन, गुणवाचक है, और दूसरी चीज़ सबसे आसान है यार, जो न सर्वनाम हो, न संख्या हो, न नापतौलकी काई हो, तो गुणवाचक है बात खतम, चारो विशेशन, चारो भेट खतम, कलि आसान भी है चल नेक्स चलते हैं ध्यान देना बेटे क्रिया क्रिया में भी आपसे बार बार पुछा गया है सकर्मक अकर्मक चलो सारे लोग एक बार शेयर करो ठीक है सारे लोग एक बार शेयर करो गिलास में थोड़ा पानी है में कौन सा विशेशन है देखे अब आप लोग बता दीजे, करें, गिलास में थोड़ा पानी है, थोड़ा पानी है, तो भाई, सीधी सी बात है, पानी को हम तौल, जो है, पानी को क्या कर सकते हैं, गिन थोड़ी सकते हैं, है कि नहीं, पानी को गिन थोड़ी सकते हैं, भाई, पानी को हम नाप तौल सकते हैं, और हमने कहा, जो नाप तौल के साथ हो, थोड़ा पानी है, कुछ पानी है, है कि नहीं, तो भई, पानी क्या है, पानी कैसी संग्या है, आप बताओ, पानी संग्या है, दर्ब्यवाचक संग्या है, और थोड़ा उसकी विशेष्टा है, तो भई, थोड़ा का मतलब ये थोड़ी है, थोड अनिश्चित परिमार, क्लियर हो गया बेटे, अनिश्चित परिमार, क्यों, पानी संग्या है, पानी की विशेष्टा है कि थोड़ा, अब थोड़ा का मतलब यह नहीं है कि एक पानी, दो पानी, तीन पानी, चार पानी, थोड़ा माने, 100 ग्राम, 50 ग्राम, 10 यमल, 20 यमल, 50 य यहाँ एक काम अच्छा किया, आपने नापतवल की काई नहीं लगाई थी, तो थोड़ा सा confusion बना, ठीक है, बट बेटा एक बात याद रखना, अब अगर आप यहाँ तक जानना चाहते हो, तो मैं बता दू, जो द्रव्य वाचक संग्या होती है, जो द्रव्य है, द्रव्य ह है तो निश्चित परिमार, अनिश्चित है तो अनिश्चित परिमार, चाहे नापतवल की काई लगाएं, चाहे ना लगाएं, असपस्ट हो गया बेटे, सब को क्लियर हो गया, चलो बेटे, अच्छे प्रशन है, पढ़ जो है, करते रहो, ठीक है, चलो, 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 एक ब तो आनम्द आ ही रहा है, हमें माने हमारे पढ़ाने में, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है, हाम मुस्कुरा लिजे एक बार थोड़ा सा, क्योंकि हम भी थोड़ी थकान सी महसूस कर रहे हैं, अब जो है, बोलते-बोलते, चिलाते-चिलाते, तो मेरे कहने का मतलब बस इतना है कि एक चीज़ याद रखना बेटे, एक चीज़ याद रखना क्या, कि अगर एक दुकानदार की दुकान में 100 कपड़े हैं, और वो 99 को बेचता है, एक बचा रहता है और उसके पास सुरक्षित रहता है, मतलब उसका हिसाब किताब सही है, और अगर वो 95 बेचे, अचार ग करेंगे, एक बार जूम के शेयर करेंगे जरा सा, जो है, इस ठंड के नाम, जरा एक बार जूम के शेयर करेंगे, ठीक है, तो एक बार जरा सेयर करेंगे, तो मजा आएगा, आप देखे, चानिस हो जाएंगे, बस थोड़ा सा और बचा है, थोड़ा सा और बचा है धड़ा वो सकर्मक है कि अकर्मक है तो बस कियो वोल ट्रिक से फटा-फट बता दूँगा, क्रिया भी सेशन में कुछ पढ़ाना नहीं, चार लाइन बताऊंगा एक-एक कोश्चन पूछ लेना चारों से आपका काम खतम, फिर दमदारी से पढ़ाएंगे गद्य और पद्य और यही नहीं, पद्य उन बच्चों के लिए बताएंगे यार जिन्होंने हाइ स्कूल के बाद हिंदी नहीं पढ़ी है जिन्होंने इंटर के बाद हिंदी नहीं पढ़ी है, उनको सिखाएंगे कि आप कैसे गद्य और पद्य सही कर पाएंगे, ठीक है, तो जड़ा सा एक बार शेयर करें, एक बार जड़ा जोर से शेयर करें, जोम के शेयर करें, ठीक है, चले, देखो बिटे, क्रिया का सीधा मतलब होता है, क्रिया का सीधा मतलब होता है, कार्य, क्रिया का सीधा मतलब क् कार्य जैसे यहाँ देखिये यह आद्वी खोदने का काम कर रहा है इसका मतलब यह क्रिया कर रहा है तो सीधी सी बात है किसी भी वाक्य में जो कार्य हो रहा है वही क्रिया कहलाती है बात समझ गया है तो क्रिया का सीधा सा आर्थ है कार्य तो हम कह सकते हैं किसी भी वाक्य में जो कार्य हो रहा है या जो कार्य का बोध कराती है ऐसे लिख दिए यार किसी भी वाक्य में जो कार्य का बोध कराती है उसे क्रिया करते हैं किसी भी वाक्य में जो कार्य का बोध कराती है उसे क्या कहते हैं क्रिया कहते हैं जैसे माली जै यहीं हम कर दें मजदूर मिटी खोदता है अब यहां देखे खोदना क्या है खोदता है से पता चला कि खोदने का काम हो रहा है तो जो काम हो रहा है वहीं क्रिया है इसका मतलब खोदता है क्या है प्रयोग या कर्म के आधार पर प्रयोग या कर्म के आधार पर क्रिया के भेद यहीं से एक प्रस्न आएगा क्या कर्म के आधार पर दो भेद होते हैं बेटे सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया ओके सकर्मक जिस क्रिया में कर्म हो जिस क्रिया में कर्म हो वह सकर्मक है और जिस क्रिया में कर्म ना हो वो क्या है अकर्मक बात असफश्च हो गई यहां तक सब जानते हैं अब आईए इसके आगे चलते हैं और तब आपको बताते हैं कि असली लड़ाई कहां है सकर्मक क्रिया जैसे देखो बेटे यह स्कूल का चित्र है अब यहां देखो यह बच आदेखो बच्चा क्या कर रहा है यह बच्च इसकूल जा रहा है यह बच्चे इस्कूल में बैठे हैं तो सीधी किसे कहते हैं, तब तो आप जान पाओगे किसी ने आप से कहा है, जाओ मार्केट से जो है कद्दू खरीद लाओ अब आपको यही नहीं पता, कद्दू होता कैसा है कहते हैं किस को आँ तो कैसे खरीदेंगे कद्दू की जग़ा कोई लोग्की देदेगा क्रिया का प्रभाव जहां पढ़ता है उसे कर्म कहते हैं अब दोको जैसे बालत बिद्ध्याले जाता है तो जाने का प्रभाव कहां है बिद्ध्याले पर क्यों अब दिखें जैसे ये बच्चे बिद्ध्याले आ गए है अब भया मैडम पढ़ा रही हैं तो ये बैट के पढ़ रहे हैं अब इन्हों ने यहाँ पैर रखा हो सकता है पैर रखने में तूट भी जाए यहाँ सारी इनके पैर की मिट्टी लगेगी कहने का मतलब बिद्याले में क्या है ये सब देख रहे हैं कहने का मतलब ये कही न कह देखो आपके लिए मैंने चित्री सी लिए रखा कि यह स्कूल को प्रभावित कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं, तो सीधी सी बात है कि इनका प्रभाव विद्ध्यालाय पर है, इसका मतलब विद्ध्यालाय कर्म है, और जब कर्म है तो क्रिया कैसी है, सकर्मक लिया, बच्च ट्रिक नमबर एक, क्रिया से क्या और किसको दो प्रस्ण करना वेटे, क्या किसको प्रस्ण करने पर प्राप्त उत्तर कर्म होगा, क्रिया से क्या किसको प्रस्ण करने पर प्राप्त उत्तर क्या होगा, कर्म होगा, जैसे लड़की पढ़ती है, लड़की पुस्तक पढ़ती है, अब सीधे सीधे पुछो बेटा देखो पढ़ती है, पढ़ती है क्रिया है, क्रिया से पुछो क्या पढ़ती है, तो उत्तर मिला पुस्तक पढ़ती है इसका मतलब पुस्तक कर्म है और जब कर्म है तो एक ऐसी क्रिया है सकर्मक्रिया आसान हो गया लड़की सहेली को पुस्तक देती है लड़की सहेली को पुस्तक देती है अब देखो बेटे इस वाक्य में देती है क्रिया है देने का काम इसका मतलब लड़की इस वाकिता करता है, करता छांट के पहले अलग कर लेना, और करता का टुक बता दू, क्रिया से पूछना कौन, कौन का जो उत्तर मिले, वो करता होगा, उसे छांट का पहले अलग कर लेना, कौन देती है, लड़की देती है, करता आप छांट लिया, अपला विक्रिया कैसी है सकर्मा आसान है क्रिया से क्या किसको प्रस्ण करने पर पहले क्या कौन प्रस्ण करना और करता चाट के अलग कर लेना फिर पूछना क्या और किसको दो प्रस्ण करना जो उत्तर मिल जाए वही करना होगा और अगर उत्तर मिल रहा है तो ठीक है नहीं जब वाक्य में कर्म प्रत्यक्ष ना हो तो भी करता क्रिया से क्या प्रश्न करना चाहिए? अब मैं बता रहा हूँ क्या प्रश्न करना चाहिए? यदि क्रिया क्या का कोई सभावी तुक्तर दे रही है? तो समझना वो सभावी तुक्तर कर्म होगा और सकर्मक्रिया होगी. जैसे मैं बताओं लड़का पढ़ता है. अब देखो विटें. यहाँ आप जानते हैं पढ़ वचा ही नहीं कि कर्म हो लेकिन हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे हम फिर क्रिया से पूछेंगे क्या क्या पढ़ता है तो क्रिया कहेगी कि पुष्टक पढ़ता है क्रिया कहेगी समाचार पत्र पढ़ता है क्रिया कहेगी कुछ भी पढ़ता है चित्थी पढ़ता है अग तो जमाना ही नहीं रहा नहीं तो चित्थी पढ़ने का आनंद ही कुछ और था रस कुछ और था खेर पुस्तक पढ़ता है समाचार पत्र पढ़ता है तो मेरे कहने का मतलब है बिटे कि यहाँ जो पुस्तक और समाचार पत्र है इन्हें संभावित कर्म कहा जाता है और ऐसी क्रिया सकर्मक क्रिया होती है तो बात समझ गए तो ऐसा मत करना कि यह देखना कि वाके में कर्म द करता हटाने के बाद क्या का कोई उत्तर दे पाए तो वो समझ लेना क्या कि वो संभावित कर्म है और ऐसी क्रिया सकर्म है एक बात और तीसरा यदि करता कार्य स्वयम नहीं कर सकता है यदि करता कार्य स्वयम नहीं कर सकता है बस लाश पॉइंट है इसके बाद तो वह करता ना होकर कर्म होगा बेटा इसके आने पर न अच्छे अच्छे गुरुजी जो है पसीना फेक देते हैं जैसे मैं उदाहरण दूँ आपको सुनना गाड़ी चलती है आप जानते हैं बार बार लोग करते हैं कि इस वाक्य में चलना क्रिया है और चलने का काम जो करता है जो कारे को करता है वो करता होता है तो लोग करते हैं चलने का काम गाड़ी कर रहा है इसलिए गाड़ी करता है और क्या चलती है कोई उत्तर नहीं क्यों क्योंकि गारी तो करता हो गई यह अकर्मक है पर गलत है वेटे एक बात मुझे बताओ क्या गारी खुझ से चल सकती है इसलिए मैंने कहा कि यदि करता कारे स्वयम नहीं कर सकता तो वो करता होगा ही नहीं वो कर्म होगा यहां गारी क क्यों कि गारी खुद से नहीं चल सकती है अगर खुद से चल सकती तो आज आप अपने बाउंडरी में खड़े करते कल जाके दूसरे के बाउंडरी में खड़ी रहती तो कहने का मतलब यह है बिटे कि गारी खुद से नहीं चल सकती इसलिए गारी पक्का कोई चला रहा है और आपको करता लगता हो लेकिन वह उस काम को स्वयम करने में सक्षम न हो तो समझ लेना वो करता नहीं है करम जैसे गेहूं पिसा जाता है अब इस वाकि में पिसा जाता है क्रिया है और पिसने का काम कौन कर रहा है गेहु कर रहा है तो लोगों को लगता है कि पिषने का काम गेहु कर रहा है इसलिए गेहु करता है ना बैया यार गेहु खुद से थोड़ी पिष सकता है अगर खुद से पिष सकता तो आप 50 बोरा गेहु घर में रखें अगले दिन 50 बोरा आटा घर में मिलता गेहु खुद उसे नहीं पिस सकता गेहूं पिसा जाता इसका मतलब कोई उसे पीस रहा है और जो पीस रहा है वो करता होगा गेहूं कर्म तो अगर कोई काम ऐसा हो रहा है जिसको करने वाला जो आपको लग रहा है कि ये कर रहा है लेकिन वह करने वाला अगर आपको ये लगे कि यह करने व पॉइंट, येस, लाज्ट पॉइंट, एक मिनुट, यदि वात्य में चार क्रिया ही भी हूँ, यदि केवल चार क्रिया देकर सकर्मक अकर्मक पूछे, यदि केवल चार क्रिया देकर सकर्मक अकर्मक पूछे, तो पूछे तो सबसे क्या प्रश्न करना है, क्या करना है, क्या प्रश्न करना है, जो क्या का उत्तर देगी, वह सकर्मक और जो उत्तर नहीं देगी वह अकर्मक, जैसे आप से पूछा, कोश्चन किया, सकर्मक क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, नमबर एक, पढ़ना, नमबर दो, चालना, नमबर तीन, सोना, नमबर चार, ननाप दीज, जल्दी बताओ बेटे, उत्तर दो, जल्दी उत्तर दो, कौन क्रिया सकर्मक है, जल्दी उत्तर दीजे, पटापट जल्दी करिये, कौन क्रिया सकर्मक क्रिया है आकास में पक्षी उड़ते हैं बेटे ये अकर्मक क्रिया है मैं बता रहा हूँ आपको क्यों अभी मैं बता रहा हूँ आकास में पक्षी उड़ते हैं इसका भी मैं रिजन बता रहा हूँ घबडाना नहीं बालक नदी में तैरता है बेटा यहां समय बहुत कम है मेरे बच्चे नहीं तो मैं बताओं आपको पढ़ा तो जो दू मेरे बेटे नहीं कि पढ़ने नहीं पढ़ाने लाइक हो जाओ आप लेकिन मजबूरी यहीं समय का भाव है चलो जल्दी उतर दो एक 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 क्या बात है क्या सोना कुछ नहीं सोना कोई उतर नहीं बात खतम क्या पढ़ना पुष्टक पढ़ना बात खतम और अब समना बेटे यहीं अकर्मक भी सॉल्द कर लो क्या अगर वात्य में केवल करता और क्रिया हो केवल करता और चलो आप स्क्रीन सोट लो इसका तो बताऊं जल्दी चलो अकर्मक यदि वाक्य में यदि वाक्य में केवल करता और क्रिया हूँ यदि वाक्य में केवल करता और क्रिया हूँ तथा क्रिया क्या का उत्तर न दे पाए क्या का उत्तर न दे पाए तो अकर्मक क्रिया होगी जैसे मैं बताऊं लड़का सूता है लड़का सूता है अब यहाँ सोना क्या है? क्रिया है सोने का काम कौन कर रहा है लड़का कर रहा है इसका मतलब लड़का इस वाद के का क्या है करता है क्या सोता है कोई उतर नहीं इसका मतलब यह क्रिया कैसी है अकर्मा क्रिया लड़की तहलती है लड़की तहलती है कौन तहलती है लड़की लड़की करता है तहलना क्रिया है क्रिया से पूछा क्या टहलती है कोई उत्तर नहीं इसका मतलब यह कैसी क्रिया है Simples सी बात चारों में मैंने बता दिया कि जो क्या का उत्तर वहां भी दे पाई व। सकर्मक नहीं दे पाई तो ये रहा आपका क्रिया अब सुनो बेटे अकर्मक सकर्मक कर दिया क्रिया विसेशन देखिए यहाँ एक चित्र है हवा बहुत तेज चल रही है आप देख रहे हूँगे पेंड चल रही है यहाँ चित्र है हवा आप देख रहे हैं यहाँ क्या हो रहा है हवा तेज चल रही है कहने का मतलब बेटे यहाँ चलना क्रिया है और चलने की विशेस्ता है कि तेज चल रही है तो यह क्या है क्रिया विशेस्ता है अब सुनना बेटे कहने का मतलब जो क्रिया की विशेस्ता बताए क्या बताए बेटे जो क्रिया की विसेशता जो क्रिया की विसेशता बताए वो क्या होता है? क्रिया विसेशन होता है जो क्रिया की विसेशता बताए वो क्या होता है बेटे? क्रिया विसेशन अब सुनो, कई बार दिक्कत हमारे सामने क्या आती है बहुत कोशन आता है सीटेट में जैसे दिया आपसे कहा कि यही वाक्य दे दिया यही वाक्य दे दिया हवा तेज चल रही है अब बच्चे यही नहीं जान पाते कि यार इसमें दिक्कत का क्रिया भी सेशन है या नहीं है तो सुनना बिटे देखो चल रही है क्रिया है देखो ट्रिक एक बार में सीख लो जिन्दगी में कभी गलत नहीं हो गए चलने का काम हवा कर रही है हवा करता है अब सुनो बिटे करता और क्रिया के बीच में फसा है तेज अब आपको देखना है कि क्या तेज क्रिया विसेशन है या नहीं तो बस एक काम करना एक बार ऐसे पढ़ना और एक बार ऐसे पढ़ना अगर ये इसके साथ सुध लगे तो समझना क्रिया विसेशन है और इसके साथ सुध लगे तो समझना क्रिया विसेशन नहीं है जैसे हव आद तेज या तेज चल नहीं है, तो आप कहेंगे सके तेज चल रही है, ज्यादा सही लग रहा है, तो कहने का मतलब तेज क्रिया विसेशन है, बात समझ में आई, अगर अच्छा लगा हो, तो एक बार शेयर करना बेटे, समझ में आई बार, चलो, आगे मैं और थोड़ा सा लेता हूँ, अच्छा एक मिनिट रूखो, चलो यहीं समझाता हूँ, दूसरा पॉइंट लेकर आपको, यह जगा तो है मेरे पास, बहुत जगा है, चलो, जैसे मैंने कहा, मा जल्दी जल्दी, मा जल्दी जल्दी सबजी काटती है, मा जल्दी जल्दी सबजी काटती है, काटने का काम कौन कर रही है, मा कर रही है, मा इस वाक्य का करता है, अब जल्दी-जल्दी, सबजी हटा देना, मा जल्दी-जल्दी काटती है, बस केवल ये रखना, अब आप देखो, यहाँ जल्दी-जल्दी फंसा है, अब आपको पूछ रहा है कि क्रिया विशेशन, तो आपको ये देखना है कि ये क्रिया विशेशन है या नहीं है। तो बस एक काम करना, मा जल्दी जल्दी, जल्दी जल्दी काटती है। जल्दी जल्दी काटती है, ये ज़्यादा सही लग रहा है। अगर जल्दी-जल्दी काटती है, ज्यादा सही लग रहा है, इसका मतलाब कनफर्म है कि जल्दी-जल्दी क्रिया भी सेशन है, कोई गलत नहीं कर सकता। ट्रिक याथ हो गई, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ, अगर अच्छी लगी हो तो सेयर करना। दूसरी चीज, एक लाश्क पॉइंट समझ लेना, बस इसके बाद व्याकरन का मैटर यहीं क्लोज हो जाएगा, फिर हम गध्यान स्पध्यान सुरू कर देंगे, जिसका आप बहुत देव से इंतिजार कर रहे हैं, मुझे भी पता है, सांप और नेवले की असली लड़ाई व अएप पर, तो यही इतना मैं पढ़ाता हूँ, कम सकम एक महीना, डिर्ध महीना में, उसको दो घंटे में समेटना, बहुत बड़ा रिस्क लेना है, और बड़ी दिमाक लगाना है, लेकिन मेरे बच्चे मैंने प्रयास किया, अब मेरी प्रयास की सफलता और असफलता, दो चलो, इसको ले लो, इसक्रीन साट जल दीतो, मार बेटा लाश्ट, चल shed मेरे बच्चे, लास्ट काम, यदि चारों नहीं पढ़ांगा, एक चार लाईल में बता दूँगा, खतम, यदि क्रियास से तुरंत पहले, यदि क्रियास से तुरंत पहले, संग्या, सर्वनाम, यदि क्रिया से तुरंत पहले संग्या सर्वनाम विशेशन और क्रिया को छोड़ कर मतलब ये चारू नहीं आने चाहिए न संग्या न सर्वनाम न विशेशन न क्रिया को छोड़ कर कोई अन्य सब्द आया हो और वह क्रिया से जुड़ता हो तो क्रिया विशेशन है तो क्रिया विशेशन है जैसे मैं उदारण दूँ गाड़ी दाहिने मुड़ी आप देखो बेटे इस वाक्य में मुड़ना क्रिया है मुड़ने का काम गाड़ी कर रही है गाड़ी करता है करता और क्रिया के बीच में आया दाहिने तुरंत आपने देखा दाहिने दाहिने मुड़ी इसका मतलब दाहिने मुड़ी ज़्यादा सही लग रहा है इसका मतलब दाहिने मूर्ट, दाहिने क्रिया विशेशन है, लेकिन आप ये देख लेना कि ये कहीं कोई संग्या तो नहीं, कोई सर्वनाम तो नहीं, कोई विशेशन तो नहीं, कोई क्रिया तो नहीं, अगर संग्या सर्वनाम विशेशन और क्रिया नहीं है, तो समझ लेना 100 परसेंट करिया भी से सण इससे सरल कुछ होई नहीं सकता है खट खट ठेक है चाओ चलिए अच्छा एक बात और ध्यान रखिएगा बेटे यह असपश्ट हो गया next क्रिया भी से सन के भेड ध्यान रखना बेटे जितने भी से सन होते हैं उतने ही क्रिया भी से सन होते है बात असपश्ट चार भी से सन वी से सन याद रहेगा तो चार विशेशन और चार क्रिया विशेशन चार कौन-कौन से हैं? काल वाचक, अस्थान वाचक, परिमार वाचक, रीति वाचक मैं एक-एक की बात कर लेता हूं, बहुत आसान देखो बेटे, जब कोई सब्द क्रिया विशेशन हो और प्लस होँ, समय का भी बोध कराएं, तो काल वाचक जैसे लड़का तुरंत चला गया, लड़का तुरंत चला गया अब देखो बेटे, चला गया क्रिया है, कौन चला गया लड़का करता है लड़का तुरंत तुरंत चला गया इसका मतलब ये क्रिया विशेशन है क्यों क्रिया विशेशन है क्योंकि ये संग्या सरोनामिन में नहीं है लेकिन पैसा है, तो तुरंत माने समय काबूद, बात अस पश, अब सुनो बेटे, मैंने कहा चार लाइन कहा था तो केवल चार लाइन, भाई देखे, संख्या बढ़ाईएगा, मैं पहले बता दे रहा हूँ, सरकार कहते है, संख्या घटाईएगा, गुरू जी कहते है, संख अब एक प्रिक लेलो क्या क्रिया से बस लाश एक लाइन में क्रिया से कब कब क्रिया से कब प्रश्न करने पर प्राप्त उत्तर क्रिया से कब प्रश्न करने पर प्राप्त उत्तर काल वाचक क्रिया विशेशन होगा बात खतम यार एक लाइव में खतम, बस जाओ, क्या कहा, कहा क्रिया से पूछिएगा कब, अगर कब का क्रिया जो उत्तर देंगी, वो कालवा ज़िक, कब चला गया, तुरंट चला गया, गाड़ी परसों जाएगी, कब जाएगी, परसों जाएगी, लड़के अभी अभी कब आए हैं? अभी अभी आए हैं. तो कहने का मतलब एक लाइन में खतम, कुछ जान ये तो मैंने दो बातें इसलिए बता दी कि ये भी तो जानो कालवाचक कहते किसको हैं. बस एक लाइन में खतम कि क्रिया से ऊठर दे तो प्रज़े थी हैं तो पर जरूर करी। एक बार प्रक्रणी का कृष्छा से शेयर कर एक बार फिर से उतसाहल आईए गभाईए जरासा प्रक्रणी आप पिस्तवात को नहीं लकलि आई प्रक्रणी को बिच्वात कोई नहीं दे सकता कहीं देख लेना किसी को अगर ये क्लाइम में क्रिया विशेशन का एक भेव खतम करते तो बताना मैंने कुछ नहीं करना क्रिया से पूछो कब अगर कब का क्रिया कोई उतर दी तो काल वाचक नमबर दो अस्थान वाचक का मतलब है बेटे कि कोई सब्ध जो क्रिया विशेशन हो प्लस किसी अस्थान का बोध कराए तो समझ लेना वो स्थान वाचक क्रिया विशेशन है जैसे मोहन दाहिने मुडा मोहन दाहिने मुडा अब यहां मुड़ना क्रिया है कौन मुडा मोहन मोहन करता है मोहन दाहिने मुडा इसका मतलब कनफर्म है कि ये क्रिया भी सेजन है क्योंकि ये संग्या सर्वनाम में भी नहीं है, अब देखे, सीधी सी बात है, सीधे सीधे पूछिए, कहां, क्रिया से, कहां, या किधर, दोनों पूछ सकते हैं, वैसे कहां ज्यादा सही है, प्रश्न करने पर, प्रात उत्तर, क्या है, अस्थान वाचक क्रिया विशेशन है, बात समझ गए, कहां मुरा, दहिने मुरा, किधर मुरा, दहिने मुरा, पानी बाहर बहता रहा कहां बहता रहा बाहर बहता रहा है की नहीं पानी बाहर बहता रहा ठीक है सड़क दूर तक जाती है कहां जाती है दूर तक जाती है तो सीधे सीधे कहां खता चलो इसके दिए साट यार देखो कितना आसान कर दिया इतना आसान तो कहीं नहीं हो सकता भीया परिमार का मतलब होता है बेटे मात्रा मतलब जो सब्द क्रिया विशेशन हो और प्लस क्रिया की मात्रा का भी बोध कराए वो परिमार वाचक्रिया विशेशन कहलाता है जैसे मैं बताओं आपको लड़का बहुत खाता है अब आप देखे इस वाक्य में खाना क्या है क्रिया है खाने का काम कौन कर रहा है लड़का लड़का करता है लड़का बहुत बहुत खाता है बहुत क्या हो गया बहुत हो गया क्रिया विशेशन अब सिधी सिधे एक बाद ध्यान रखना विटे, क्रिया से कितना या कितनी लिंग के अनुसार, कितना या कितनी प्रश्न करने पर प्राप्त उत्तर क्या हो जाएगा? परिमार वाचक्रिया विशेशा कितना खाता है बहुत खाता है हवा हवा जो है या एक ताम यह कहिए हवा जो है बहुत चल रही थी कितनी चल रही थी बहुत चल रही थी लड़की कम बोलती है कितनी बोलती है कम बोलती है क्लियर लास्ट लास्ट रीतिवाचक क्रिया विशेशन ध्यान देना रीति का मतलब होता है बेटे रीति का मतलब होता है कार्य करने का तरीका तो कहने का मतलब यह है कि जब कोई शब्द क्रिया की विशेषता बताए प्लस कार्य करने का तरीका बताए तो समझ लेना वो क्या है रीटी वाचक जैसे मा जल्दी जल्दी चलती है अब यहाँ जल्दी जल्दी का यह कत्ता ही मतलब नहीं कि जादा चलती है मा जल्दी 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 चलती है क्रिया विसेशन हो गया अब कैसा क्रिया विसेशन है तो सीधी सी बात है कि प्रस्ण कर लेना बिटे क्या कि किस प्रकार या कैसे किस प्रकार या कैसे प्रस्ण किसे अब आप इतना समझ गए है क्रिया से कैसे चलती है जल्दी जल्दी चलती है किस प्रकार चलती है जल्दी जल्दी चलती है गाधी जी तेज चलते थे गाधी जी तेज चलते थे कैसे चलते थे तेज चलते थे गाधी जी तेज तेज चलते थे ठीक है चारो खतम चारों खतम बेटे बस एक काम करीगा तो दोस्त मेरे भाईयों ये रहा पहला चैप्टर संग्या विसेशन क्रिया क्रिया विसेशन यार सब कुछ मैंने बहुत जल्द में समेटने का प्रयास किया पूरी ताकत अपना पूरा ज्यान और पूरी ट्रिक लगा दी अगर लगा हो गुरू जी ने अच्छा बताया तो एक बार जरूर करेंगे एक बार जरूर जो है फिर से सेर करेंगे और दोस्त बिल्कुल नहीं लुकना है आये शुरू करते हैं गध्यांस और पध्यांस और मैं आपको यह दिखाता हूँ कि कैसे सरल से सरल तरीके से आप गध्यांस और पध्यांस को सौल्व कर सकते हैं कैसे सरल से सरल तरीके से आप गध्यांस और पध्यांस क्योंकि देखो बेटा थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि जब हम गध्यांस और पध्यांस को सौल्व करते हैं बेटे तो कई बार हमारे सामने गध्यांस में समस्या आती है समय का आभाव और पध्यांस में समस्या आ वाले, ICSC बोर्ड वाले, तो यार उनके लिए गध्यान स्पध्यान से एक तेड़ी खीर है, तो मैं कुछ प्रयास अपनी तरफ से करता हूं, आपको कुछ त्रिक बताता हूं, कुछ जुगार बताता हूं, और कुछ काम को जल्दी करने का तरीका बताता हूं, तो बस एक बा जो है, हम लोग, चलिए, जैसे देखे, यहां मैंने आपके लिए एक गध्यान से लिया, एक गध्यान्स, एक मिनट, बास, ठीक, आजाओ भाई, भाग क्यों रहा, चलो जी, अब देखो बेटे, यह गध्यान्स जब हमने लिया, यह जब हमने गध्यान्स लिया, अब आपको मैं बता रहा हूं, कैसे गध्यान्स साल्व करना, आपके सीटेट में आएगा, यह दे देखो, यह देखो, यह देख रहा है, तीन पेज में चला है, यह दो पेज, धाई पेज, और ऐसे आता भी अपुरा एक एक पेज का गध्यान्स रहेगा, जब एक एक पेज का गध्यान्स रहेगा, तो आप करेंगे कैसे, सुनो बेटा, समय बचाना है, और काम भी करना है देखो गद्यांस में ये तैं है कि अगर 5 कोशन या 6 कोशन दे रहे हैं, कभी-कभी 7 कोशन भी हो सकता है, तो ये तैं है कि उसमें अगर 7 हुआ तो 2 कोशन ब्याकरण के होंगे, 2 कोशन किसके होंगे बेटे, 2 कोशन, अगर साथ कोश्चन हुआ तो उसमें दो कोश्चन व्याकरण के होंगे पांच कोश्चन गद्यान्व के होंगे तो आपको मैं तरीका बता रहा हूँ कैसे गद्यान्व करना है पहले मैं कुछ नहीं करूंगा ये दुखो बेटे अब देखे हमारा पहला प्रस्ण हमारे सामने है किसान अपने सुक दुख को कब भूल जाता है कुछ नहीं पढ़ेंगे बस प्रस्ण पढ़ेंगे किसान अपने सुक दुख को कब भूल जाता है दिमाग में बिठाया आगे पढ़े भाईया question number 2 पर आए किसान से बना किसानी सब्द है अब इसमें पढ़ना थोड़ी है इसका तो उत्तर यहीं दे लो भाया कि किसानी सर्वनाम है, विसेशन है, क्रिया विसेशन है या संग्या है अब आपने पढ़ लिया है सब अब इसमें से उत्तर दो भाया अब आप कह रहे थे नहीं कि गुरुजी तो भाया मैं इसलिए आपके सामने ले आया अब दो किसानी सब्द क्या है सोचे रहना, चलो इसका उत्तर हमें ने, पहला किसान कब भूल जाता है सुख दुख तीसरा आ गया, लेखक खेती के साथ लिखने का काम भी क्यों कर रहा है मतलब पहला है, किसान सुख दुख कब भूलता है तीसरा है, लिखने के साथ खेती का काम क्यों कर रहा है चौथा प्रशन है, लेखक को दिसम्बर से विसेश लगाओ क्यों है दिसंबर महिना उसे क्यों अच्छा लगता है फिर उसके बाद हमारा पाँचवा प्रशन है सब्बों में कौन जोड़ा सेश से भिन है इसके लिए भी नहीं पढ़ना है इसका उत्तराते समय ही कर लेंगे छठा प्रशन है स्वार्थ को ताक पर रखकर जीते हैं कौन जीते हैं अब सुनो बेटे हो सकता है यह लाश प्रशन हो अब फिर चलो क्या करो बेटा फिर बता रहा हूँ अब उल्टे पढ़ते चलो स्वार्थ को ताक पर रखकर जीते हैं सब ये पढ़ना ही नहीं, छोड़ दो, एक मिनिट, चौथा, लेखक को डिसेंबर से क्यों लगाओ है, लेखक खेती के साथ साथ लिखने का काम क्यों कर रहा है, दूसरी चीद, ये ब्याकरण का है, किसानी पढ़ना ही नहीं है, किसान अपने सुख दुख का भूल जाता है, मतलब हमें छह में से चार कोशन उत्तर दे, अब हमने पढ़ लिया, प्रशनों का एक खाका हमारे दिमाग में बना, अब हम आते हैं गद्यांस पर, गद्यांस पर आते हैं, तो अब हम देखते हैं, क्या कह रहे हैं, साल के जिस माह से मुझे सबसे ज़्यादा लगाओ होता है, उत्तर मिल गया, किस प्रशन का, लास्ट के प्रशन का, अब देखो मेरे पास तो पेज पलकने हैं यार, आपको तो वहां के ओल बास फट से देखें, धूप मोह लेती है, एक प्रशन मार दिया, काम खतम, देखो ये तरीका है, क्यों जब आप गद्यांस साल करते हो, पर गद्यांस पढ़ते हो, फिर कोस्टन पढ़ते हो, फिर गद्यांस पढ़ते हो, तीन बार वहीं एक काम करते हैं, नहीं, एक बार में करिए, क्लियर हुआ, एक कोस्टन निपढ़ गया, चार ही करना था, चार में से एक गया, बचा तीन, तीन में एक है कि लिखने के ठीक उसी तरह जैसे धरती मया के आचल में नजाने कितनी सदियां कितने बरस शिपे बैठे हैं फिर सोचता हूँ तो लगता है कि क्या लगता है कि जो है दुबग कर शिपे बैठे हैं फिर सोचता हूँ तो लगता है कि हर किसी के जीवन जीवन के बनने में ऐसे ही नजाने कि इतने बारह महीने लगे होंगे, इनी महीनों के पल-पल को जोड कर हम आप सब अपने जीवन को समारते बिगारते हैं, ठीक है, हम अपने जीवन को कैसे बिगारते हैं, इनी पलों को जोड कर, किसानी करते हुए, अब देखें, यहां देखें, किसानी करते हुए, अब हमने प किस तरह का क्रियाविसेशन है बता दीजे एक यह काल वाचक तरह नहीं के काल वाचक तो है नहीं है कि नहीं अच्छाक बॉसरी चीज है कि यह न तो अस्थान वाचक है नरीती वाचक paarि माड़ वयं इसी तरह से वासुदेव नंदन प्रसाजी की किताब में, वासुदेव नंदन प्रसाजी नहीं, पृथविनाथ पांडे जी, उन्होंने क्रिया भीजेशन के पांच भेद किये हैं, और उनका भीभाजन मुझे अच्छा भी लगता है, यहां वाक्या गया तो जरूर बताऊ है किसानी, तो यह चारों में नहीं आता, खर, कोई मतलब नहीं, हमें क्रिया भी शेशन बताना है, किसानी करते हुए, हमने पायाँ कि एक किसान 4-4 अहिने में, एक जीवन जीता है, सायदी किसी पेशे में, जीवन को इस तरह टुकडों में जिया जाता होगा, चार महीने में हम एक फसल उग जा लेते हैं, और इन चार महीनों में सुखदुख को फसल काटते हैं, मानो भूल जाते हैं, कभी बाबु जी के मुख से सुना था, कि किसा नहीं केवल एक ऐसा जीव है, जो स्वार्त को ताक पर रख कर जिता, पुछा था, याद आया कि कौन स प्रसम मिल गया, दो प्रसम में खतम, क्या करना है यार कुछ है, पीछे उनका तर्ख था कि फसल बोने के बाद किसान इस बात की परवा नहीं करता, कि कल अच्छा होगा या बुरा, यह सब कुछ मौसम के हवाले कर जीवन के अगले चरण की तैयारी में जुढ जाता है, किसा लिखता था, अब कि हमारे अगले प्रसमता उत्तर मिल गया, कि किसानी के साथ क्यों लिखता था, क्योंकि वो इसलिए लिखता था, कि किसानी को कोई परित्यक्त मतलब त्यार जे भाव से, गलत भाव से न देखे, ठीक है, आगे, अंति महीने में मेरे जैसी किसान, मक्का, आलू और सरसों में डूबे पड़े हैं इस आसा के साथ कि आने वाले नए साल में फसलों से नए जीवन को नए सरीके से समारा जाएगा खता अब आजे कुछ नहीं किसान अपने सुख दुख को कब भूल जाता है अब आपने देख लिया कि फसल के तयार हो लेने पर आपने देखा न कि हमने क्या पढ़ा था कि जब फसल काटता है यह है फसल काट लेने पर यह है फसल काट लेने पर किसान अपने सुख दुख को भूल जाता है क्यूंकि वो अगले फसल की तयारी में लग जाता है उत्तर मिला यहीं पढ़ा था कितना आसान है यार दूसरा किसान से बना किसानी सब्द क्या है हमने बता दिया आपको पढ़ लिया वहीं से ले लिया क्रिया भी सेशन है ठीक है चलो नमबर तीन लेखक खेती के साथ लिखने का काम क्यों करता है क्योंकि कोई खेती को परिटक्त न समझे हीन न समझे आसान है दिसंबर महीने से बिसेश लगाव क्यों है क्योंकि कोमल धूप उसको अच्छी लगती कौम सा जोड़ा सेश से भिन्न है सुक दुख सजाया समारा घास पूस कंकर पत्थर अब ज़रा सा बता दीजे इसमें कौम सब जो है सेश से भिन्न है बता दीजे बिटे बताईए जल्दी जल्दी सुक दुख सजाया समारा घास पूस पत्थर अब इस तरह के प्रशनों में पता है क्या है देखो बेटे इस तरह के प्रशनों में क्या करना पता है कि आप देखना हम किस तरह के किस सीर्शक को पढ़ रहे है और उस सिर्षक में कौन-कौन से आए है、 कौन नहीं आया है, शुक-डुख सब्द आया है, घास-पूष सब्द आयी है, कंकर पत्थर कहीं दिखा था, सजाया-सवारा भी आया है, कंकर पत्थर कहीं नहीं दिखा था, इसका मतलब ये तीनों हमारे टापिक से डिलेटेड है, पर यह यहां related नहीं हो रहा है, इसलिए यह सबसे भिनना है, तो मैंने अपने इसार्थ से कठिन सा गद्यांस लिया था जान बूझ करके, चलिए, कोश्चन नमबर छे, स्वार्थ को ताक पर रखकर कौन जीते हैं, मैंने बताया किसान जीते हैं, स्वार्थ को ताक पर रखक कौन जीते हैं, तो यार यह तरीका आपना हो आप, और ऐसे थोड़ी सी प्रैक्टिस करनो, दस-पांच गद्यांस की, अगर ना सही हो जाए धंग से, तो मुझे बताना कि हां गुरू जी गलत हुआ, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, कि पहले एक बार वहां पढ़ा, फिर यहां पढ़ा, और इतना बड़ा सा गद्यांस होता है, कि पढ़ते-पढ़ते भूल जाते हैं, फिर प्रशन को पढ़ते हैं, अच्छा एक टरीका और बताओ, अगर इतने में भी आपको दिक्कत आती है, तो आपको एक तरीका और बताओ, क्या करना बेटे, दो-दो-चा बार-चार लाइन पढ़ते जाना, और एक बार कोश्चन पर निगाह मारते जाना, कई बार ऐसा भी होता है, गद्यांस पध्यांस में, देखो यह तो मैंने अपने हिसाब से कठिन लिया, पर गद्यांस में प्राया ऐसा होता है, कि गद्यांस में उपर से पहले कोश्चन क पर दूसरे का फिर तीसरे का फिर चौटे का फिर पांचोंगे का तो ऐसा भी आप कर सकते हैं कि पहने सुरू के दो कोश्टन दिमाग में रखें और लेकिन भाई इस तरह से जैसे अब इसमें हमें यह वाला कोश्टन सबसे उपर मिल गया था तो दिक्कत हो जाएगी तो कहन बहुत स्रमय नहीं लगता मेरे बच्चे एक मिनट में धराम से कोश्टन देख लेना और जो सब्द मिल जाए फट्ट से और हमने तो इतना समय लगाया क्योंकि हमें वहाँ पढ़ना था इमें पेश सा का आप तो वहाँ जैसे मिला इधर उत्तर वहाँ मिला इधर उत्तर अगर आसान नहो जाए तो मुझे बताना बेटे इसलिए आपको भी सारा पढ़ा दिया अब देखे यहां क्रिया भी सेशन आ गया था कि नहीं आ गया था ऐसे ही प्रशनाते हैं बेटा चलो पध्यांस एब आब देखो पध्यांस जो है कठिन लिया है हमने आसान नहीं लि पध्यांस पढ़ते हैं हमको उसका अर्थ ही समझ में नहीं आता है जब अर्थ नहीं समझ में आता तो हम प्रशन नहीं कर पाते हैं तो हमें एक काम करना है क्या पध्यांस को दो तीन बार पढ़ना है दो तीन बार और जो भी एक दो चार तूटे फूटे सब्द समझ में उन्हीं के बेश पर एक भाव दिमाथ में बिठाना है आप कहेंगे सर इतना समय कहां रहता है कि दो तीन बार पढ़ें तो गध्यांस से समय बचाईए पध्यांस पर ले आईए गध्यांस आसान कर दिया मैंने जो समय आप वहां देते देर तीन बार पढ़ करके वही समय पध्यांस में इक्ष्रादे दीजिए धड़ा धड़ पहले पढ़िए क्या का रहे हैं गगन के रक्ताभरंग में डूबते सूरज की किरणे पूछती हैं आज मुझसे जान पाए क्या कभी तुम फर्क है क्या भ्योर और संध्या सुन की धुधली लालिमा में और मैं अनभिग्य निश्चल मूख कातर दूर नभ में डूबते सूरज की किरणों से निकलते प्रश्न चिन्हों की दिसा में देखता हूं खोजता हूं अब देखो बिटा पढ़कर समझ में तो कुछ नहीं आया लेकिन इतना जरूर समझ में आया कि सूरज के लाल जूबने उबने की बात कुछ की जा रही है इतना तो समझ में आ गया ना है कि दूसरी चीज क्या है अब फिर से हम एक बार पढ़ेंगे इसको हम फिर से पढ़ें और हमने कहा गगन के रक्ताव रंग में लाल रंग में ठीक है गगन के रक्ताव रंग में अच्छा अच्छा ओख एक मिनट बेटे चलो मैं देख लेता हूं मैं देख लेता हूं एक मिनट हाँ एक मिनट हाँ एक मिनट एक मिनट एक दम सही एक दम सही देखो बीटा ये प्रस्न एक बार फिर से देख ले मेरे बच्चे ये प्रस्न एक बार फिर से देख ले मेरे बच्चे एक बार फिर से देख ले मेरे बच्चे एक बार फिर से देख ले मेरे बच्चे एक बार फ वक्ति नहीं है, कोई वो नहीं है बेटा, क्योंकि सब आदमी है, हो सकता है दिमाख में भाव दूसरा है, को आ गया, देखो बेटे सही कहा, बिटिया ने बहुत सही पॉइंट पकड़ा है, सुख दुख जो है, ये एक दूसरे के विपरी तार्थक है, एक दम सही बताया मेर ठीक है, और ये भिपरी तार्थक है, एक होगा सही उतर्थक, सही कर लेंगे मेरे बच्चों, सही कर लेंगे मेरे बाबू, मेरे बेटे, ओ wastastenो, चलो, बहुत अच्छी बात बताईये, मेरे आपको कोटी-kोटी धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरे बच्चे ठीक है चलो बेटे देखो यही चीज़ है भाई हम हर बड़ी में जल्दवाजी में है अब हमने वहीं से जोड लिया है कि नी पर देखे आप जब कुल हो करके करेंगे तो खुद पर खुद समझ में आ जाएगा यार जैसे ब जगन के रकताब रंग में डूबते सूरज की किरणे पूछती है आज मुझ से जान पाई क्या कभी तुम फर्क क्या है भोड और संध्या की धुदली लालिमा में मतलब यह तो तैह है कि यह दिखा रहे है कि एक सूरज डूब रहा है और मुझ डूबता सूरज हम से पर इतना समझ में आएगा कि मैं सांथ होकर मैं सांथ हो जा रहा हूं मैं उत्तर नहीं दे पा रहा हूं दूर नभ में डूबते सूरज की किरणों से निकलते प्रश्न चिन्धों की दिशा में देखता हूं और बड़ दूर सूरज के डूबते हुए सूरज को बसके वल द बेखते हैं इसमें पहले हम प्रश्म पढ़नेंगे और अच्छा अजना अंजाना एक उत्तर चितिज के गहरे धुदले धुदल के ठाम लेते हाथ मेरा और ले चलते मुझे उस पार अपनी करें एक जाना सा उत्तर मुझे मिलता है जो मुझे छितिच के उस पार ले जाता है अब देखे समझ गए रकताव से क्या तात पर रहे है अब देखो बेटा रकताव आपने एक चीज देखा कि का रहा है डूबते सूरज के साथ रकताव जुड़ा है ना आपने देखा प्रशन में क् दूबते सूरज से जुड़ा है बेटे तो सीधी सी बात है कि दूबता सूरज कैसा होता है दूबता सूरज कैसा होता है तो सीधी सी बात है लाल होता है दूबता सूरज के समय आसमान लाल होता है इसका मतलब रकताव माने लाल रंग रकत से भरा नहीं होगा बेटे आब स खोड़ा सा गवर किया, वहीं से सेट कर दिया, नमबर दो, क्या कह रहे हैं, अच्छा एक मिनट, ये ज़्यादा आ गया है, कोई बात ने, चलो उल्टा चल लेते हैं, एक मिनट, मुझे लग रहा है, एक पेज बीच से गायब हो गया, यहां, अच्छा, सूरज का परियावाची है, आप देखें ये तो इसको पढ़ना यह नहीं, दिवाकर, निकर है नहीं, उसाकर है नहीं, भयंकर है नहीं, ठीक है, दिवाकर सबसे सही है, उसाकर सब्द सही नहीं, उसाकर कोई सब्द नहीं होता बेटे, दिवाकर होता है, उसाकर नहीं होता है, ठीक है, तो उसाकर, ये तो पढ़ना ही नहीं था, आसान प्रश्न था, अगला, छितिज से क्या तात पर रहे है, तो आप लोग अब देखें इसमें क्या पढ़ना, छ जो असली प्रशन लड़ते हैं, दिक्कत करते हैं वो, फर्क क्या है भोर और संध्या की धुदली लालिमा में, इससे कभी क्या कहना चाह रहा है, सुबह और साम, देखो बिटे, हम सब की जिल्दगी में रोज सुबह होती है, रोज साम होती है, और एक एक दिन बीटता जाता इतना तो हम समझ रहे हैं, सूरज हमें क्या सिखा रहा है, यही तो सिखा रहा है, हमसे यही तो प्रशन कर रहा है, कि क्या तुमको पता है, कि रोज एक सुबह आती है, रोज एक साम आती है, और इस साम और सुबह में जीवन बीटता चला जाता है, इतना तो भाव हमारे व आवदेश उत्प्रेरण संध्या की धुडली लालिमा में मतलब कि ये कह रहे हैं कि साम को जब सूरज डूबने लगता है तो उसमें क्या है उर्जा है तीब्रता है आवदेश है या उत्प्रेरण है देखो बेटे एक बात ध्यान रखना मैंने कहा ना कि मैंने यहां जान ब उबना उर्जा का छरण होता है, तीवरता उबने में होती है, है कि नहीं, आउदेश और उठ्प्रेरण, उठ्प्रेरण माने एक मोटिवेशन, और आउदेश का मतलब क्या है, आउदेश का मतलब क्या है, आदेश सब्द तो है, आवेश, आवेदस, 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 अब आप देख रहे हैं, यह कोई सब्द ही नहीं है, तो सिधी सी बात है, एक उत्तर मिल गया कि नहीं, थोड़ा सा दिमाग लगाया, एक उत्तर मिल गया, कि बहीं, कुछ प्रेरन है, एक मोटिवेशन है, क्या, जो आज डूब रहे हैं, कल फिर उगेंगे, आज संद्या है, कभी किस तत्य का पता कर रहा है, कभी की आशावादी द्रिष्टी, सूरज की किरणों की तिवरता, डूबते सूरज का प्रकास, नव क्यों चाई, अब आप एक बात ध्यान दो बेटे, जब भी आशय सब्द पूछेगा, या पता चल रहा है, पूछेगा, तो समझ लेना सीधा अर्थ कभी नहीं होगा, सीधा अर्थ कभी नहीं होगा, अगर यह अट्रिक आपके दिमाग में है, तो कभी प्रशन गलत नहीं होगा, सूरज की तिवरता सीधा अर्थ है, डूबते सूरज का प्रकास सीधा अर्थ है, नव की उचाई सीधा अर्थ है, जो भिन अर् कहें कि इस तथ्य से कभी क्या बताना चाहता है, क्या आसाय देना चाहता है, तो हमेशा वही उत्तर देना वेटे, जो सीधा अर्थ न हो, क्योंकि हर कविता में किसी भी पंक्ति का सीधा बिल्कुल अर्थ जो होता है, वो बहुत महतुपूर नहीं होता है, मेन अर्थ होता है जो जो है अलग दूसरा ग्यात अर्थ होता है ठीक है चल देख लें अच्छा कवि में कविता में कातर से क्यातात पर रहे है तो आप जानते हैं कि कातर निर्भी कुट्साही डर्पोग द्रिणिश्याी तो आप जानते कातर सब्द का अर्फी होता है डर्भूप किया आप ये कह सकते हैं कि निर्भी कुछ साही तो है नहीं क्योंकि कातर जो है बेटे ये नकारात्मक सब्द है तो इसका सिधा उत्तर में भी कुछ साहिक भी होगा नहीं डर्पोग होगा तो कहने का मतलब यार देखो बहुत कठिन नहीं होता है यदि आप एक बार कविता मेरी बात मानना मत डरना होता क्या है मैं बताऊँ जैसे ही कविता देखते हैं एक बार पढ़ा अर्थ नहीं समझ में आया अच्छा हाँ बता रहा हूँ सीरसक कैसे पगड़ते हैं very good question that's a good question कि जो है बिसर सीरसक कैसे निकालते हैं सुनो बेटे जब आपसे सीरसक पूछेगा तो चारोब लाइन कविता से संबध रहेगे लेकिन ये देखना कि कविता में जिस भाव को अभिव्यक्त किया गया है वह किसमें सबसे अच्छा है वही उसका सीरसक होगा मतलब जैसे इसमें अगर आपसे कहा जाए कि अगर सीरसक हम दे जैसे इससे कहा जाए, चलो, अगर कहें इस कविता का सीर्षक क्या होगा, दिसंबर महीना, सूरज का ढूबना, सूरज का उगना, जीवन की आशावादिता, आप देखो बेटे, दिसंबर का महीना भी यहां आया है, सूरज का ढूबना भी आया है, उगना भी आया है, जीवन की आशावादिता भी आया है, लेकिन सीर्षक का मतलब है, यह कविता कविने दिसंबर महीने का वरणन करने के लिए नहीं लिखी है, यह कविता कविने सूर ज़ज के माध्यम से दरसाने के लिए, बस बेटा समझ में आ गया, यह सीरसक निकालने का तरीका, मतलब चारों में से जो सबसे सटीक बैठे, ठीक, तो मेरे बच्चों एक सिध्यान अभी तो यह क्यों लंगडाई है, अभी तमाम प्रैक्टिस सेट, तमाम जो है, आनलाइन माध्यम से मैं आपसे जुड़ा रहूँगा, और हमारा एक ही जिद्ध है मेरी, और चंद्रा इंस्टिट्यूट की, कि जो मेरा भाई बहन मेरे साथ जुड़ा है, पहले वो सीटेट पास होगा, बाद में दूसरे पास होंगे, हमने जिन्दगी में एक ही उद्देश लेक तरीके सीखे, और गद्ध्यांस पद्ध्यांस की दिखो समय कम था, और मैं गद्ध्यांस पद्ध्यांस पद्ध्यांस की प्रेक्टिस कराऊंगा आपको, दो दो गद्ध्यांस दो पद्ध्यांस लेकर करके, तो गद्ध्यांस पद्ध्यांस की अलग से प्रेक्टिस भी ह करेंगे तो कि दीठो बेटा हम एक चीज अच्छी तरह से जानते हैं कि चंद्रा इंस्टितुट न्ह हम है और दीडरेक्टर हमानी वागेिश सर हैं चंद्रा इंस्टितूट आप हैं आप हैं हम थो एक मामूली कारे करता हैं और सर केवल न्यू रख दी आप के लिए चंद्रा इस्टिट्यूट आप हैं आप जैसा कहते हैं वही काम होता है तो बेटे मेरे जैसे आप लोग चाहेंगे मैं गद्ध्यांस पद्ध्यांस के और प्रेक्टिस कराऊंगा हाँ व्याकरन अगर इतने में धंग से पढ़ लिया संधी समास एक बार देख लेना बस टेंसन ने इतना पढ़ लिया संधी समास एक बार देख लेना टेंसन ने मैं कहता हूं ये बात ध्यान रटना ठीक है तो चलो मिटे खूब मेहनत किया आप लोगों ने और यार मुझे फक्र इस बात पर होता है कि जितने बच्चे मेरे यार यह एक टीचर के लिए दुनिया की सबसे बड़ी उपलब्धी है और इस उपलब्धी के लिए मैं आप भाई भानों का बहुत रिदय से आभार व्यक्त करता हूं यार रिदय से आभार व्यक्त करता हूं कि अगर मेरे साथ 50,000 बच्चे जुड़े और बाद में आकर 20 सजार पर मैं खतम करूं तो मजा नहीं है मजा तब है आप 35,000 आए आप 36,000 आए और रंत तक आप 35,000 बने रहे यार तीन घंटा आप मेरे साथ लगातार लगे रहे आप सब बहुत बहुत धन्यवाद बेटा अगर आप इसको यह कर यह मैरा आथन क्लास तीन-चार कोश्च भी सफल करा देती है तो मेरे बेटे पास फेला और उपर नीचे नौकरी तो यार एक नमबर से आगे एक नमबर से पीछे है की नहीं इसलिए अगर मजा आया हो तो जाते जाते एक बार लाइक का बटन जरूर दबा जाए ठीक है फिर मिलेंगे फिर मिलेंगे नए क्लास मे साथ ने तथ्यों के साथ तब तक के लिए आप सभी भाई बहनों का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत धन्यवाद